नमस्कार, आपका खर्चा आपकी चर्चा, हफ्ता दर हफ्ता। Newslaundry के साप्ताहिक हिंदी पॉडकास्ट NL Charcha में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं शार्दूल, आपके चहेते होस्ट अतुल अभी भी व्यक्तिगत कारणों से छुट्टी पर हैं, लेकिन इस बार हमारे पास पूरा इन हाउस पैनल है। स्टूडियो में मेरे साथ हैं आनंद वर्धन। आनंद, आपका स्वागत है चर्चा में।
नमस्कार नमस्कार।
और हृदयेश जोशी, आप उनसे मिलते रहते हैं चर्चा पर लगातार।
बहुत शुक्रिया।
और मनीषा पांडे हमारी संपादक, और वो भी काफ़ी चहेती हैं दर्शकों की अपने प्रोग्राम न्यूसेंस की वजह से, और आप उन्हें अब चर्चा पे भी नियमित तौर पर सुनते रहते हैं ना।
थैंक यू.
तो इस हफ्ते बहुत सारी हेडलाइंस के अलावा बहुत सारी सूचनाएं भी हैं, तो मैं फटाफट उन्हें ख़त्म करता हूं जिससे हम चर्चा की तरफ बढ़ सकें। पहला, Newslaundry के ऐप में कुछ सब्सक्राइबर्स को पिछले दो ढाई हफ्ते से दिक्कतें आ रही थी। उसका कारण था एक डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक हुआ था हमारी वेबसाइट पर, जिसकी वजह से आपको ये दिक्कत आ रही थी। और इसीलिए आपको, अगर आपने वेबसाइट खोली हो, क्लाउडफ्लेयर वेरिफिकेशन दिख रहा था। बहरहाल हम उसको ठीक काफ़ी हद तक कर चुके हैं, पर अगर अभी आपके लिए वो दिक्कत ठीक नहीं हुई है तो हमारी पकड़ में ये दिक्कत आ गई है और वो जल्दी ही ठीक हो जाएगी। तब तक Newslaundry की पॉडकास्ट हफ्ता और चर्चा दोनों पेवॉल के बाहर हैं। दूसरी सूचना है इलेक्शन फंड से रिलेटेड। Newslaundry का एनएल सेना प्रोजेक्ट अभी भी जारी है और हम द न्यूज़ मिनट के साथ मिलके इलेक्शंस को कवर करेंगे। और ये एक बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, छोटी छोटी स्टोरीज इसमें कवर की जाएंगी जो बहुत फोकस्ड होंगी। करीब पंद्रह पत्रकार, प्रोड्यूसर, एडिटर, मनीषा, अतुल, ये सब लोग जगह जगह जाएंगे। और न्यूज़ न्यूज़ मिनट की तरफ से मेरे ख्याल से धन्या राजेंद्रन जाएंगी, और कोई भी हैं न्यूज़ मिनट से जो जाएंगे फील्ड में।
हाँ, धन्या, पूजा होंगी, धन्या होगी, सुदीप्तो होंगे, उनके और रिपोर्टर्स भी होंगे।
तो ये सब लोग फील्ड पर जाके कवर सके कवर कर सकें चुनावों को, तो इसलिए आप एनएल सेना प्रोजेक्ट में अपना योगदान दें। मोदी 2.0 जो 19 से लेकर अभी तक जो सरकार चल रही है, उसमें उनके वादे और जो सार्थक हो पाए उनके वादे, उसमें अंतर कितना है, जो दावे कर रही है सरकार वो सही हैं भी या नहीं, तो उन पर डीप डाइव, उनकी विस्तार से विवेचना और उनका इंस्पेक्शन एक तरीके से, हाँ,
स्पेशली जो स्कीम्स हैं जो बहुत पॉपुलर रही हैं मोदी गवर्नमेंट की, पीएम आवास योजना,
कम से कम पीआर में तो रही है। जैसे एक मुझे पता है,
हाँ नहीं मतलब काफ़ी हद तक अगर एनेक्डोटली अगर आप जाएं तो गुडविल लोगों में भी है, बोलते हैं कि घर बने गए हैं, डिलीवरीज के बारे में काफ़ी, तो हम उसका अच्छी तरह से डेटा निकाल के देखेंगे कि कितना बजटरी एलोकेशन स्पेंड, क्या क्या ग्राउंड पे हुआ है।
हाँ,
डेटा बैक्ड होगा, इसमें ग्राउंड रिपोर्टिंग कम होगी, डेटा ज़्यादा होगा।
हाँ, तो खैर इन सभी चीज़ों की विवेचना हम विस्तार से कर सकें तो आप हमारे एनएल सेना प्रोजेक्ट को फंड कीजिए और ये पता चले कि सरकार ने असल में कितना काम किया है। चर्चा में चिट्ठियां आनी अभी भी कम हैं, जैसा हम कहते रहते हैं, तो आप हमारे web page W W W dot Newslaundry dot com slash podcast dash letters पर जाकर चर्चा के लिए अपनी चिट्ठियां भेज सकते हैं। सब्जेक्ट टाइटल में NL Charcha ज़रूर डालें या फिर आप सीधा podcast at Newslaundry dot com पर भेज सकते हैं ये चिट्ठियाँ। मैं फटाफट सुर्खियाँ पढ़ देता हूँ, फिर हम अपने चर्चा के विषयों की तरफ बढ़ेंगे। इस हफ्ते देश के तीन राज्यों में राज्यसभा की पंद्रह सीटों के लिए चुनाव हुए। कुल सीटें जो चुनी जानी थी वो छप्पन थी, लेकिन इकतालीस निर्विवाद रही क्योंकि राज्यों में सरकारों की संख्या जितनी है उसके हिसाब से वो सीटें निर्विवाद रहीं। पंद्रह पर चुनाव हुए। ये पंद्रह में से दस सीटें उत्तर प्रदेश में थी, एक हिमाचल प्रदेश में थी और चार कर्नाटक में।
हम्म।
और ये चुनाव काफ़ी रोमांचक रहे राजनीतिक दृष्टि से, खूब क्रॉस वोटिंग हुई तीनों राज्यों में। अंततः दस में से आठ सीटें उत्तर प्रदेश में भाजपा को मिली। यहाँ पर सपा ने, सपा के दो विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की। और कर्नाटक में चार में से तीन कांग्रेस के हिस्से में रही, एक भाजपा के। वहाँ भी दो विधायकों ने भाजपा के गड़बड़ करी, एक ने एब्सटेन किया, एक ने क्रॉस वोटिंग की। और हिमाचल में एक सीट थी वो कांग्रेस हार गई, जिसका सबसे ज़्यादा आश्चर्य रहा क्योंकि वहाँ उनकी अभी ताज़ी और काफ़ी मजबूत सरकार है नंबर्स के हिसाब से। वहाँ छह विधायकों ने क्रॉस वोटिंग की और अभिषेक मनु सिंघवी चुनाव हार गए।
और काफ़ी फिर उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई, काफ़ी कलेश हुआ
<laughs>
ये हिस्ट्री में पहली बार किसी राज्य में, मुझे याद नहीं आता और मैंने
कांग्रेस की सरकार में। और ये भी
अच्छा।
कई वरिष्ठ पत्रकारों से भी बात की, हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ किसी राज्य में जिसकी सरकार है और इतनी कंफर्टेबल मेजॉरिटी से सरकार है, वो चुनाव हार गए।
हम्म। हाँ।
तो इसमें कहा जा रहा था कि जो सोनिया गांधी है वो पहले हिमाचल से लड़ना चाहती थी, तो जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्हें हिमाचल से लड़ाना चाहते थे ताकि इस तरह की स्थिति पैदा ना हो, उनके आने से खेल बदल जाता।
हाँ।
और उन्होंने राजस्थान चुना जो विपक्षी सर, राज्य सरकार है, विपक्षी पार्टी की। तो क्या दोनों को पता था, सेंट्रल लीडरशिप को भी पता था और स्टेट लीडरशिप को भी पता था ऐसा होने वाला?
मैंने मैंने समाचारों में सुना भी था कि वो चाह रहे थे सोनिया गांधी अगर हार जाती हैं हिमाचल में चुनाव, क्योंकि उन्हें उन्हें हिमाचल में कुछ गड़बड़ की आशंका ज़रूर थी।
हाँ नहीं, मैं कह रहा हूँ मैं कह रहा हूँ चीफ मिनिस्टर चाहते थे कि सोनिया गांधी चुनाव लड़ें हिमाचल से, क्योंकि
नहीं, लेकिन वो गड़बड़ नहीं होती अगर हाँ।
अच्छा, आप कह रहे हैं सुक्खू चाहते थे।
सोनिया गांधी के आने से फिर इस तरह की स्थिति होने की संभावना नहीं होती, क्योंकि आप ये है, ये मेन चीज।
क्रॉस वोटिंग नहीं होती फिर।
तो मैं, मैं उसका विपरीत कह रहा हूँ, यानी हमने दोनों ही चीज़ें सुनी, यानी कांग्रेस में
हाँ तो ये आ, आप वो कह रहे हैं जो सेंट्रल लीडरशिप सोच रही थी।
<laughs> तो मैंने एक कार्यक्रम में ही सुना था, बट इसका मतलब है कि कांग्रेस में पशुपश तो बना हुआ था। खैर, अब इसके बाद हिमाचल की विधानसभा के स्पीकर ने इन छह विधायकों को निरस्त कर दिया, मतलब एंटी डिफेक्शन कानून के तहत उनको बर्खास्त कर दिया फिलहाल विधानसभा से। अगली सुर्खी संदेश खाली से है। पिछले हफ्ते हमने इस पे विस्तार से चर्चा की थी, तो उसमें अपडेट ये है कि शेख शाहजहां जो पिछले पचपन साठ दिनों से फरार थे, लापता थे, उन्हें पश्चिम बंगाल पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और दस दिन की रिमांड पर भेजा है पुलिस कस्टडी।
कुछ लोग ये भी मजाक कर रहे थे कि उन्होंने पुलिस को गिरफ्तार करा क्योंकि जिस तरह से वो चल के आ रहे लेकिन ये इम्पोर्टेंट है कि अभी क्वेश्चनिंग हो रही है ईडी पे हमले वाली वारदात पे।
<laughs> हाँ, वो जिस तरह से अंदर जा रहे थे वो तो लग तो रहा था। अच्छा।
सेक्सुअल हैरेसमेंट और रेप के केसेस में अभी तक क्वेश्चनिंग शुरू नहीं हुई है।
अच्छा। और एक चीज़ और, तृणमूल कांग्रेस ने इसके बाद उन्हें पार्टी से छः साल के लिए निकाल दिया, लंबित कर दिया।
हम्म।
और इसमें कोई शर्त नहीं है इफ एंड बट, वो छः साल तक वो कम से कम तृणमूल कांग्रेस में नहीं जा सकते।
चाहे जो भी आ, निकल के आता है पुलिस की तहकीकात के बाद।
हम्म जी। अगली सुर्खी उत्तर प्रदेश से है। आज हमारा चर्चा का वो विषय भी है। बीते शनिवार छात्रों के भारी प्रदर्शन के बाद उत्तर प्रदेश सरकार ने 17 और 18 फरवरी को जो पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए परीक्षा हुई थी उनको रद्द कर दिया। आ, ये इस राज्य में, उत्तर प्रदेश में या देश में पेपर लीक होने वाली पहली घटना नहीं है।
हम्म।
सरकारी नौकरियों के लिए परीक्षाओं में पहले भी इस तरह के वारदात होती रही हैं और उत्तर प्रदेश सरकार ने इसके लिए एक एसटीएफ स्पेशल टास्क फोर्स भी गठित की है और कहा है कि छः महीने के भीतर ये परीक्षा दोबारा ली जाएगी। जहाँ तक खबर है इसमें करीब पचास लाख लोगों ने परीक्षा दी थी साठ हज़ार पोस्ट के लिए। अगली खबर सुप्रीम कोर्ट से है। मंगलवार को 27 तारीख को उच्चतम न्यायालय ने बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि आयुर्वेद और उसके एमडी जो हैं आचार्य बालकृष्ण, उनके खिलाफ कोर्ट की अवमानना का नोटिस जारी किया और उसकी वजह थी कि कई बार चेतावनी देने के बावजूद भी पतंजलि ऐसे नाना तरह के विज्ञापन दिखा रहे थे जिसमें वो और औषधि की पद्धतियों को और इलाज के तरीकों को नीचा दिखाते थे और दावे करते थे कि उनकी दवाइयों से वो बीमारियां ठीक हो जाएंगी जो वैज्ञानिक तौर पर संभव नहीं है। कोर्ट का स्टेटमेंट था कि whole country has been taken for a ride, मतलब मैं च शब्द का इस्तेमाल नहीं करूंगा पर पूरे देश का उल्लू पीटा जा रहा <laughs> तो
लेकिन इसमें यह भी है कि whole country was taken for a ride जब कोर्ट ने कहा तो हमने इसको लगातार देखा कि जिस समय कोरोना के बाद भी या उस दौरान भी मंत्री जो हैं वो खुद खड़े हो रहे थे स्टेज में बाबा रामदेव के साथ, और सरकार जब खड़ी हो जाती है तो एक क्रेडिबिलिटी आती है।
हाँ,
और आयुष मंत्रालय को लेकर कई सवाल पहले भी उठे हैं कि आयुष हाँ, तो उस पर कई रिपोर्टिंग भी हुई है, पार्लियामेंट्री कमेटी की जो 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 जो, जो उसकी फाइंडिंग्स हैं उनमें भी पाया गया है कि समस्या है आयुर्वेदिक जो दवाओं के फॉर्मूले दिए जाते हैं और जिस तरह से प्रचारित किए जा रहे हैं।
अभी भी उठ रहे हैं। हम्म।
लेकिन पतंजलि ने जिस तरह से पूरे रिकॉर्ड तोड़े हैं वो अमेजिंग है,
और इसमें सबसे बुरा योगदान रहा है टीवी चैनल्स का, जहाँ बिल्कुल खुली छूट मिलती है बाबा रामदेव को आने की। और कोरोनल के टाइम तो वो हर चैनल में जाके बोल रहे थे कि ये कोरोना का क्योर है, और किसी भी एंकर ने क्वेश्चन नहीं पूछा इनसे।
और उसकी वजह पता है सबको कि क्यों नहीं पूछ रहे।
इनफैक्ट हाँ, सबसे बड़ा एडवर्टाइज़र हैं पतंजलि।
हाँ।
इनफैक्ट जब ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया उसी रात राजदीप सरदेसाई ने शो किया, कि सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे बोला और उसी वक्त आज तक में पतंजलि के एड्स चल रहे थे। <laughs> लिवर सिरप के जो आपका पाचन तंत्र भी ठीक कर सकता है और जो आपको लिवर सिरोसिस भी ठीक कर सकता है।
जबकि कोर्ट के कहने के बाद भी चल रहे थे।
इतना मैजिकल सिरप है कि वो सब कुछ
हाँ।
लिवर सिरोसिस बस ठीक कर दे।
लिवर सिरोसिस पाचन तंत्र डाइजेशन जॉन्डिस सब कुछ।
देख देख यस <laughs> और मैं एक चीज़ यहाँ याद दिलाना चाहता हूँ न्यूज़लॉन्ड्री ने इस पर कोविड के टाइम पे रिपोर्ट की थी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट थी वो कि किस बसंत की रिपोर्ट थी कि किस तरह से ये कोरोनिल के पूरा जो बता रहे थे कि टेस्ट डेटा और ट्रायल पे सब फेक था।
बसंत की बहुत अच्छी रिपोर्ट थी। Clinical trial बेसिकली क्लिनिकल ट्रायल उन्होंने बहुत मज़े का करा। जो लोग टेस्ट ही नहीं होते पॉजिटिव पे, उन पे उन्होंने उनको दवाई दी। और जब वो क्वारंटीन से निकले तो बोला नेगेटिव हो गए, वो क्योर हो गए।
देखिए इन्हें कोविड नहीं हुआ तो हमारी दवा काम करती है।
लेकिन वो कभी पॉजिटिव हुए ही नहीं थे तो ये एनीवे anyway,
देखिए क्रक्स है उसका पर आप रिपोर्ट ज़रूर पढ़िए।
हाँ।
अगली सुर्खी है यूएन से 26 फरवरी को ह्यूमन राइट्स वॉच ने अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संस्था है इसने आईसीजे की शर्तों का उल्लंघन करने के लिए और मैं श्रोताओं की जानकारी के लिए याद दिलाना चाहूँगा दक्षिण अफ्रीका ने इसराइल को सू किया था आईसीजे में युद्ध के नियमों का उल्लंघन वॉर क्राइम्स के लिए। तो उन्होंने कहा है ह्यूमन राइट्स वॉच ने कि इसराइल जो है वो कम से कम एक ऐसा स्टिपुलेशन है आईसीजे का जिसका वो पूरी तरह से उल्लंघन कर रहा है, वो भूखमरी का और सिविलियंस को, आम नागरिकों को भूखा रखने का इस्तेमाल लड़ाई में कर रहा है, जो एक युद्ध के अपराध की श्रेणी में आता है। और इस पर फिर से काफ़ी शोर मचा है और मचना भी चाहिए, क्योंकि इसराइल अभी भी किसी की बात नहीं सुन रहा है। वॉशिंगटन डीसी की संस्था ये अगली सुर्खी है। इंडिया हेट लैब ने एक रिपोर्ट जारी की इस हफ्ते जिसमें कहा गया कि 2023 में हेट स्पीच यानी नफरती भाषा का उपयोग करने वाले जितने भी आयोजन हुए उसमें से पिछहत्तर प्रतिशत भाजपा शासित राज्यों में थे और जो कुल संख्या थी इन आयोजनों की वो छः सौ अड़सठ थी, यानी करीब 490 से थोड़ा ऊपर, वो केवल भाजपा प्रशासित राज्यों में ही हुए। और अधिकतर इन आयोजनों में इस तरह की भाषा का इस्तेमाल मुसलमानों और मुस्लिम समुदाय के खिलाफ किया गया और भारत सरकार इस पर अभी भी मौन है। तो ये एक बहुत गंभीर आंकड़ा सामने आया है। और अंतिम सुर्खी फिर उत्तर प्रदेश से, इलाहाबाद के उच्च न्यायालय ने ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में जो पूजा शुरू हुई थी उसके खिलाफ ज्ञानवापी मस्जिद कमेटी की याचिका अदालत में डाली गई थी, उसे रद्द कर दिया। अंजुमन इंतज़ामिया मस्जिद कमेटी जो है उसने जिला न्यायालय के आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में, हाई कोर्ट में इसको चुनौती दी थी।
लेकिन अभी उनकी याचिका रद्द हो गई है तो यानी पूजा जारी रहेगी।
लेकिन एक जो खबर है वो शायद आपने नहीं पढ़ी, वो एनबीडीएसए वाली खबर है। और उस खबर के मुताबिक, क्योंकि आपने नहीं पढ़ी तो मैं बता देता हूँ, उसमें कम से कम जो मैं अखबार पढ़े और कल जो मैं देख पाया वो ये कि चार एंकर्स जो हैं नंबर वन सुधीर चौधरी, उनके चैनल को कोई जुर्माना नहीं हुआ है, उनको कोई जुर्माना नहीं हुआ है, लेकिन उसके अलावा टीवी नाइन भारतवर्ष के एक एंकर और दो एंकर
हाँ। बिल्कुल जी जी।
न्यूज़ एटीन
न्यूज़ एटीन के, इनको जुर्माने भी हुए हैं और इन्होंने अलग अलग कार्यक्रमों में जो कहा है, न्यूज़ लॉन्ड्री ने भी एक स्टोरी पब्लिश की है उस पर,
हम्म।
लव जिहाद पे,
लव जिहाद का मामला था, आ, तो इन दोनों में Aman Chopra and this another fellow Amish Devgan, जिसको आप
Amish Devgan, another fellow is very good word for him.
तो और दूसरा सुधीर चौधरी के जो था वो रामनवमी का,
Sudhir Chaudhary को बोला गया कि वो अपना आ, उन्होंने राहुल गांधी पे टिप्पणी करी थी फिक्टिशियस एक वो बना के, वो हाँ,
हाँ, लेकिन वो तो पर्सनल मामला हो गया, लेकिन जो माहौल ख़राब करने वाली जो बात थी जिसके कली टिप्पणी है वो रामनवमी के कार्यक्रम को लेके उनका है कि कैसे कुछ मिसक्रिएंट्स की बात को पूरे समुदाय का कृत्य बताया, और एक टीवी नाइन भारतवर्ष का कार्यक्रम है उस पर भी।
और इनको बोला गया कि अपने कार्यक्रम हटा दें।
सो ये इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि आज कुछ बहुत वरिष्ठ पत्रकारों ने जो थोड़ा वज़न रखती है जिनकी बात, उन्होंने कहा है कि ये वास्तव में कलंक लगने जैसा है, क्योंकि अब ऑफिशियली कहा जाने लगा है।
हम्म।
तो ये एक प्रॉब्लम है कि मतलब बहुत समय से ये बात कही जा रही है कि किस तरह से जब टीवी प्रोग्राम हो रहे हैं तो वो खुलकर उसमें वो शेड्स दिखाई दे रहे हैं। मतलब एक मैंने कल मैंने भी कल एक ट्वीट किया था कि जब मैं काम करता था आज तक में तो एडजेक्टिव्स के प्रयोग, बहुत बेहतरीन डेस्क थी नो डाउट, 2001 2002 में मैं वहाँ पर था, तो बहुत सिखाते थे, बोलते थे कि एडजेक्टिव्स नहीं करने, न्यूज़ को ऊपर लिखना है, लैंग्वेज को फ्लावरी बनाना, जब तक न्यूज़ में आप काम कर रहे हैं, नहीं तो फीचर लिखिए, और फीचर में भी ऐसा तो नहीं था जैसा ये कहा जाता। तो उस उसी जगह को अगर इस तरह से सज़ा के दी गई है और कहा गया है उनको, तो ये रियली बहुत दुखद है।
नहीं अब तो ये फीचर भी नहीं बचे। इससे पहले भी एनबीएसए ने जुर्माना किया था।
एनबीएसए हर छः सात महीने में जुर्माना करता है पचास हज़ार से एक लाख तक, हाँ जस्टिस सीकरी।
जस्टिस सीकरी, ए के सीकरी है।
पर यही है कि वो
लेकिन मुझे लगता है ये बहुत बाइंडिंग है या नहीं है, ये इनको ये देंगे भी या नहीं देंगे।
नहीं, मेरे ख्याल से दे देते हैं। का, काफ़ी केसेस में नहीं भी हुआ है, जैसे जी न्यूज़ ने काफ़ी बार नहीं माना है, सॉरी नहीं बोला है जब बोला है तो आ, ये देखना चाहिए एक्चुअली कि पुराने लोगों ने फ़ाइन दिया है या नहीं दिया है, एक स्टोरी होनी चाहिए।
हम्म।
लेकिन लेकिन ये बहुत देर से होता है, लोगों ने ऑलरेडी प्रोग्राम कंज्यूम कर लिया होता है और ये खबर पहुंचती नहीं है लोगों तक। एक और हेडलाइन है कि जीडीपी ग्रोथ 8.4 हो गई है क्यू थ्री में थी और एस्टिमेटेड एफ फाइव ट्वेंटी फोर का है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट, सो काफ़ी back on track after Covid.
अच्छा। हाँ। हाँ पर दिक्कत यह है कि भारत का डेटा विश्वस्त नहीं है। तो इसकी गणना कैसे हुई है वही बॉल बेरिंग में फंसा हुआ है।
हाँ, इस पे काफ़ी सवाल पूछे गए हैं।
पर अच्छी खबर है अगर अर्थव्यवस्था लाइन पर आ रही है। पर हमारा चर्चा का विषय इस इस पर थोड़ी पर
जो रोज़गार से आपने बात करना चाहते हैं तो उसमें ये जुड़ा हुआ है।
नहीं, जैसे इस सब इस सप्ताह जो है जीडीपी ग्रोथ का तो फिर भी कुछ समय के अंतर पर आंकड़े आ रहे हैं, जो कंज्यूमर
Paper leak
प्राइस इंडेक्स है।
एक्सपेंडिचर का पिछले सप्ताह आया, मेरे ख्याल से उसके बाद पहली चर्चा है, वो पाँच साल में बाद आया है तो उसका जो वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि उसमें समय का अंतर है काफ़ी। ये तो जो है एक ड्यूरेशन पे आता जा रहा है ये जीडीपी आंकड़ा।
जी।
तो उसमें जो ग्रामीण इलाकों में जो कंजम्पशन का पैटर्न क्या है, जैसे कि एक महत्वपूर्ण बात सामने आई है कि खाद्य सामग्री पर जो है वो जो है खर्च अब लोग कम कर रहे हैं तो उससे जो है इन्फ्लेशन जो नापने का तरीका बदल सकता है, क्योंकि पहले फूड कंपोनेंट जो इन्फ्लेशन में था, जो मूल्य वृद्धि में आ, तो उसमें मेरे ख्याल से वो ज़्यादा ज़्यादा महत्वपूर्ण आंकड़ा था, इसलिए भी कि वो बहुत सालों से नहीं आया था।
हम्म। उसमें एक चीज़ और थी, हमने वो जब किसानों वाली बात हो रही थी तो उसमें ये बात निकल कर आई थी कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों की जो औसत खर्च था वो खाने पीने पे केवल उसी को पूरा करने में पचास प्रतिशत तक पहुंच गया था, जिसकी वजह से फिर लोगों ने कटौती करी है, क्योंकि आपकी आय का अगर पचास प्रतिशत तक हिस्सा खाने पीने पे जा रहा है तो वो एक बड़ी दिक्कत है।
नहीं, इसमें वो ऐसा नहीं, इसमें है कि डाइवर्सिफाइड फूड बास्केट ज़्यादा हुआ है और शहरी और ग्रामीण जो जीवन स्तर है उसमें का, काफ़ी समीपता आई है पहले से।
अच्छा।
अब दोनों जो है वो काफ़ी एक जैसा होता जा रहा है जो कंजम्पशन, ये ये थोड़ा अलग है जो आपसे आप कह रहे
हम्म। हाँ।
बेसिकली जो फूड ग्रेन से ज़्यादा लोग मिल्क, वेजिटेबल्स, फ्रूट और फिश मीट पे स्पेंड कर रहे हैं,
हैं सर।
अच्छा।
Which is also an indication कि आप बेहतर कर रहे हैं, मतलब आपके पास ज़्यादा
जी।
और दूसरा जो पूरी ग्रोथ है इसमें एग्रीकल्चर का भले ही योगदान नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन का बड़ा हिस्सा है।
मीन्स हैं।
जो ग्रोथ रेट को इस बार ये 8.4 की आई है, इसमें दो हिस्से जो हैं जो दिए गए आंकड़े इस इसी इसमें 11.6 और सम nine more than nine percent, ये दो हिस्से कंपोनेंट बना रहे हैं।
जी।
हम्म
नहीं, मैं बिल्कुल साफ गोई से बताऊंगा, मैंने अभी नहीं पढ़ा है उसे।
हम्म।
नहीं, क्योंकि पब्लिक जो जो आ, कोरोना का काल था उसमें स्टेट है जो बड़ा जो फंड्स पंपिंग किया है,
11.6 कंस्ट्रक्शन।
हम्म।
क्योंकि इकॉनमी को अलाइव रखने के लिए पब्लिक एक्सपेंडिचर काफ़ी बढ़ा है इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह में, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर जो है वो काफ़ी संदेह में था कि निवेश करें या ना करें, तो पब्लिक एक्सपेंडिचर बढ़ा है, इसलिए जो हृदयेश जी बता रहे थे उसका उसका एक परिणाम हो सकता है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कंस्ट्रक्शन और कुछ हद तक मैन्युफैक्चरिंग में भी जो है वृद्धि आई है।
जी। हम्म। जी।
तो मेरे ख्याल से इस पर चर्चा फिर शायद अगले हफ्ते हो, क्योंकि अभी तो मैंने बिल्कुल नहीं पढ़ा, तो मैं आप जो कह रहे हैं मैं उसी पर जा रहा हूँ।
और हमको कोई एक अर्थशास्त्री और रहे साथ में तो अच्छा है।
हाँ जी नहीं, इस हफ्ते मैं श्रोताओं को बताना चाहूँगा कि हमारे एक मेहमान थे, पर उन्हें किसी इमरजेंसी काम की वजह से वो हमें हमारे साथ जुड़ नहीं पाए। जैसा मैंने कहा था, चर्चा का मुख्य विषय इस हफ्ते बेरोजगारी से जुड़ा है और वो जो यूपी में पेपर लीक हुआ वहाँ से हम इस चीज़ को उठा रहे हैं कि अगर हम रोज़गार के मुद्दों का संकलन करें तो आपको सुर्खियाँ ही बता देंगे। आप सुर्खियों को जोड़ लीजिए पिछले कुछ सालों की, तो आपको बता देंगे कि एक के बाद एक, एक के बाद एक ये परीक्षाएं भी बार बार रद्द होती हैं, कभी एग्ज़ाम पेपर लीक होने की वजह से, जो काफ़ी बार होता है, या फिर कोई आए हुए रिजल्ट्स को लेकर कोर्ट चला जाता है कि उसमें किसी को पक्षपात हुआ है या धांधली हुई है, बाद में इंटरव्यू की कॉल्स आने में या फिर फाइनली ज्वाइनिंग में। कई बार ज्वाइनिंग भी वर्षों तक नहीं हो पाती कॉल लेटर मिलने के बाद। अभी आपने पिछले महीने और काफ़ी खबरों में रहा था कि भारत के बेरोज़गार इज़राइल जा रहे थे काम करने, और वो भी अनस्किल्ड लेबर, जिसे मजदूरी वाला काम कहते हैं, जबकि वहाँ की जो परिस्थितियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हैं, ख़ासतौर से जान के मामले में, लेकिन तब भी लोग जाने को तैयार थे। अभी पिछले हफ्ते खबर आई है कि कुछ भारत के लोग रशियन मिलिट्री में, आर्मी में हेल्प करने के लिए गए। खबर इसलिए बनी क्योंकि उन्हें उन फ्रंट लाइन पे भेज दिया गया लड़ने के लिए, लेकिन वो हेल्पर के तौर पर वहाँ भी गए क्योंकि हिंदुस्तान में काम उपलब्ध नहीं है। मोदी जी जब पहला अपना चुनाव प्रचार कर रहे थे तो वो प्रतिवर्ष करीब दो करोड़ नौकरियों की बात कर रहे थे, लेकिन इसका दस प्रतिशत भी प्रतिवर्ष के हिसाब से अभी नहीं हुआ है। उत्तर प्रदेश की इस घटना की जो मैंने बात की, मैंने सुर्खियों में भी जिक्र किया कि 50 लाख से थोड़ा ऊपर इसमें कैंडिडेट आए थे जिन्होंने परीक्षा दी थी और कुल जगह थी केवल साठ हज़ार। और मैं बाकी पैनल के पास जाऊं तो केवल दो तीन छोटी छोटी चीज़ें जिससे कि ये ना लगे कि आप केवल भाजपा के लिए, ये चिरंतर चलने वाली परेशानी भारत की सभी सरकारों के लिए रही है, चाहे वो राज्य हो या केंद्र में हो, और ये लंबे समय से चल रही है। हाल के एग्जाम्पल आप देखें, राजस्थान में भी ऐसा हुआ था 2023 में, वहाँ पे परीक्षा हुई थी आरईईटी की, उसमें भी पेपर लीक हुआ था, सैंतीस लोगों की गिरफ्तारी हुई थी। 2022 में बिहार का हुआ था, बिहार सर्विस कमीशन का एग्ज़ाम, उसमें भी पेपर लीक हुआ था और मैं केवल देख रहा था चर्चा के लिए तो उसमें डिप्टी एसपी गिरफ्तार हुए थे, लेकिन तब भी वो हायरिंग पूरी अभी तक नहीं हो पाई है। इससे पहले यूपीटीईटी का भी पेपर लीक हुआ था, ये 2021 की बात है।
रेलवे का हुआ था, रेलवे हिंदुस्तान में सबसे बड़ा एम्प्लॉयर में से एक है, उसमें तो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष, एक्स चेयरमैन जो थे, उन्हें पाँच साल की सज़ा भी हुई, लेकिन वो भर्ती पूरी नहीं होती। और इसके साथ अगर आप देखें, जो ये बात बहुत लोग कई बार पहले कह चुके हैं, मुझे याद है कि पिछले वर्ष जब हम बात कर रहे थे बजट के समय पे, तो प्रोफेसर अरुण कुमार ने भी यही कहा था कि हमारे यहाँ बेरोजगारी गिनने में दिक्कत ये भी है कि बहुत बड़ी संख्या अब ऐसे लोगों की है जो नौकरी ढूंढना भी बंद कर चुकी है और वो सरकार के इन आंकड़ों से गायब हो जाते हैं, क्योंकि इसमें गिना जाता है कि आपने पिछले एक हफ्ते में एक घंटा काम किया या नहीं किया, और आपने नौकरी ढूंढी या नहीं ढूंढी। अगर आप नौकरी नहीं ढूंढ रहे, आपने हाल ही में ढूंढने की कोशिश नहीं की, तो आंकड़े से आप गायब हो जाते हैं, नीचे रह जाते हैं। और डेमोग्राफिक डिविडेंड जिसकी बात नेताओं के साथ साथ सभी लोग करते हैं, ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा घुन लगने वाली बात है, क्योंकि बेकार युवा जिसके पास काम नहीं है वो कुछ भी कम से कम मुझे ऐसा लगता है प्रोडक्टिव नहीं कर पाएगा, वो और केवल फ्रस्ट्रेशन के साथ रहेगा। तो ये समस्या बड़ी होती जा रही है। हृदयेश, मनीषा, आनंद, इसको लेकर आपका क्या कहना है? क्योंकि फिलहाल के आप देखें इन सब चीज़ों से,
तीनों अलग अलग नाम है, बताइए किनसे सुनना है पहले।
आप ही आप ही पहले बोलिए आनंद, क्योंकि मैं जो बात कर रहा था मैं पूरी कर दूं।
मैं बोल
ये समस्या कोई भी सरकार अभी तक ठीक से हैंडल नहीं कर पाई है।
देखिए, आपने जो जो भी विषय बताए तीनों बहुत रिलेटेड मुझे नहीं लगे। जो बेरोजगारी एक बड़ी समस्या है वो सर्वविदित है। हालांकि उसका जो विश्लेषण मीडिया में आता है मेरे विचार से उसके कारण वो नहीं है और उसका स्वरूप अलग है।
हम्म।
और सरकारी नौकरी में पेपर लीक होना और अन, और चीटिंग होना दो अलग अलग बातें हैं। लीक भी अलग बात होती है, चीटिंग अलग बात होती है, इसमें भी भेद करना ज़रूरी है।
मैंने सारी लीक का जिक्र किया है।
हाँ, मैं उस पर भी आ रहा हूँ। तो और सरकारी नौकरी के प्रति आकर्षण ये एक अलग विषय है।
हम्म।
ये बेरोजगारी से कुछ हद तक जुड़ा भी है, बहुत हद तक नहीं भी जुड़ा है। और ये जो आकर्षण है वो एक एस्पिरेशनल नेचर का ज़्यादा है, मेरा ये मानना है। इसका ये मतलब नहीं है कि बेरोज़गारी बड़ी समस्या नहीं है, वो है। इस पर तो पहले मैं लीक पर आ रहा हूँ।
हम्म।
मेरा मानना है इस पर संतुलित विचार रखना ज़रूरी है कि जैसे इंडियन एक्सप्रेस ने भी ये किया था कि पंद्रह राज्यों में पिछले पाँच सालों में इकतालीस ऐसे प्रकरण आए हैं जब लीक हुआ है, तो आ, वो सही है, वो हुआ है।
हम्म।
आ, लेकिन एक अगर इससे ये बनाया जा रहा है कि विश्वसनीयता विश्वसनीयता नहीं है सरकारी परीक्षाओं की, तो वो गलत है, क्योंकि लोग बहुत पढ़ाई लिखाई कर कर परीक्षाएं दे रहे हैं, इसका मतलब है कि उसका इकबाल बना हुआ है। और विश्वसनीयता है परीक्षा का, लीक हो रहा है ये बात सामने आ रही है, ये भी अच्छी बात है कि ये सामने आ रही है, क्योंकि लीक का सामने आना ये भी एक जो है बहुत जागरूक परीक्षार्थी वर्ग का प्रतीक है कि लोग पता कर पा रहे हैं कि लीक हो रहा है पेपर।
हम्म।
आ, इसमें कई राज्य सरकारों ने कानून बनाए हैं, हरियाणा ने बनाया है, उत्तर प्रदेश ने बनाया है, राजस्थान ने भी बनाया था। आ, राजस्थान ने उसे और मजबूत किया है पिछले साल, और उधर पूर्वोत्तर राज्यों में असम ने किया है, अरुणाचल प्रदेश ने कानून बनाया है इस पर। आ, और अभी पिछले संसदीय सत्र में जो संसद ने केंद्र स्तर पे एक मॉडल ड्राफ्ट बनाया है जो कि और राज्यों के लिए मॉडल रहेगा, Public examination unfair means prevention act, जिसमें तीन से दस साल की सज़ा और करीब एक करोड़ का फ़ाइन का प्रावधान है। आ, उसके उसमें कैंडिडेट्स को भी डिफाइन किया गया है दूसरे तौर पे। अब है क्या कि जो परीक्षाएं हैं उसमें कुछ परीक्षाएं ऐसी हैं जिसमें लीक करना मुश्किल है। जैसे कि आपने अभी तक नहीं सुना होगा कि जो जैसे कि टॉप की परीक्षाएं हैं सर्वोच्च, जैसे यूपीएससी सिविल सर्विसेज का आपने लीक नहीं सुना होगा।
हम्म।
उसके कारण भी हैं, एक तो है कि वो तीन चरण में होता है और दूसरा है कि जो ऑब्जेक्टिव के के बाद जो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट है, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में लीक करके भी बहुत फ़ायदा है नहीं। मान लीजिए आपने एक घंटे पहले लीक भी कर लिया और उसमें डिस्क्रिप्टिव आंसर्स लिखना है तो उससे कोई फ़ायदा है नहीं।
हम्म।
ज़्यादा लीक के लिए वर्नेबल होती हैं वो परीक्षाएं जो ऑब्जेक्टिव हैं, और सूचना प्रौद्योगिकी के युग में ये बहुत आसान है कि पूरे इंडिया में फैला दिया जाए कि ये पेपर है, ये व्हाट्सएप पे ये ये लीक्ड पेपर है। और पहले जो माफिया इसमें होता था वो बहुत ही लोकल होता था, जैसे कि कानपुर में लीक हुआ, इंदौर में लीक हुआ, पटना में लीक हुआ।
हम्म।
अब अब आपने अगर लीक कर लिया तो उससे आप सौ करोड़ जो है कमा सकते हैं कि वो राष्ट्रीय स्तर का लीक हो सकता है। जबकि परीक्षाएं किसी केंद्र पे हो रही, खासकर राष्ट्रीय परीक्षाओं में, जो राज्य परीक्षाएं हैं उसमें तो उसी राज्य में सेंटर्स होंगे,
हम्म। उसी के परिप्रेक्ष्य में प्रॉफिट बनेगा।
बनेगा। लेकिन अब उसके जो उसका जो लाभ कमाया जा सकता है वो उसका अनुपात काफ़ी बढ़ गया है। मेरे ख्याल से इसमें जो अन्य बहुत सारे राज्य सरकारों का रिस्पांस है, सेंटर ने अब गंभीरता से लिया है इसे, तो वो भी ठीक है। लेकिन इसका एक एक मतलब ये भी है कि जो नौकरियां हैं, सरकारी नौकरियां हैं, जैसे कि वो एक टूल बन गई हैं जो, और उसमें स्टेक्स काफ़ी बढ़ गया है। जैसे अब देखिए कि कांस्टेबल की की, की परीक्षा थी ये जो लीक हुआ है, आज से 20-25 साल पहले डिस्क्रिशनरी पावर से बहुत बड़े ऑफिसर्स कांस्टेबल की भर्ती जो है बहुत ही जो है ट्रांसपेरेंसी की कमी की से और बहुत व्यक्तिगत ढंग से करवा लेते थे कि कांस्टेबल भर्ती हो रहा है।
हम्म।
अब क्या है कि इतने स्टेक्स बढ़ गए हैं कि एक कांस्टेबल की परीक्षा में जो है वो आपको पोस्ट ग्रेजुएट पीएचडी सब बैठा होगा उसमें, और इसलिए जागरूकता काफ़ी बढ़ गई है। उसकी उस उसकी भी तैयारी जो है, कोई भी सरकारी नौकरी आसानी से नहीं मिल रही है, बहुत करीब करीब प्रतियोगिता से निकलने के बाद मिल रही है। तो उसमें स्टेक्स इतना बढ़ गया है कि उसको में पेइंग जो है, एक कांस्टेबल की नौकरी के, के पेपर लीक का पेइंग जो उसमें कस्टमर्स हैं वो वो उसका तादाद बहुत बढ़ गया है।
हम्म।
आ, और कुछ अब जैसे बिहार में राज्य सरकार जो है उसको एक टूल बना ली है कि एक लाख नौकरी देंगे। अरे भाई अंडर स्टाफ्ड हो, ओवर स्टाफ्ड हो, अब वो टूल बन गया है क्योंकि प्राइवेट नौकरियाँ आ नहीं रही हैं, निवेश वहाँ होगा नहीं, कानून व्यवस्था की ऐसी स्थिति है, ये है, तो निवेश कुछ हो नहीं रहा है पिछले पंद्रह बीस सालों में। तो स्टेट एकुमुलेशन कैपिटल का स्टेट ही एकमात्र साइट है और वही जनरेट कर रहा है। तो अब एस्पिरेशनल भी वही हो गया है, स्टेक्स भी बढ़ गए हैं उसमें। तो अब लीक्ड पेपर का मान लीजिए कि एक प्यून की नौकरी है, उसके लीक्ड पेपर का पेइंग ऑडियंस एक करोड़ रुपया उसके लिए लीक्ड पेपर को देने को तैयार है। क्यों है? उस, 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 उस उसके सामाजिक बहुत पहलू हैं।
जी जी। देखिए आप हृदयेश मनीषा आप लोग कुछ बोलें। मैं दो छोटी बातें। आनंद जो आपने बात कही वो बात ठीक है। लेकिन जो इकबाल है ना सरकारी नौकरियों का कम से कम मेरे मत में वो इसीलिए ज़्यादा बड़ा है क्योंकि एक तो प्राइवेट क्षेत्र में भी अब नौकरियाँ जा रही हैं। पिछले एक दो सालों से आईटी क्षेत्र खास तौर से इसके लिए फोकस में आया है कि अब पहले उसे बड़ा क्रीमी सेक्टर माना जाता था कि आप चले गए, आपने किसी भी क्षेत्र से इंजीनियरिंग की, आपको आईटी सेक्टर में नौकरी मिल जाएगी। पिछले दो सालों में पैंडेमिक के समय से आईटी सर्विसेज के क्षेत्र में भी नौकरियाँ धड़ल्ले से गई हैं और बड़ी से बड़ी कंपनियों में। दूसरा, इसीलिए सरकारी नौकरियों का इकबाल भी है क्योंकि लोग केवल उसके प्रेस्टीज के नहीं, वो ही एक इकलौती चीज़ है हिंदुस्तान में जो आपको एक सुरक्षा की भावना देती है कि भाई हमारी फ्यूचर सिक्योर है, आय सिक्योर है। और ये बहुत बड़ा फैक्टर है। कम से कम जिन लोगों से मैं बात करता हूँ वो साफ कहते हैं कि भैया जॉब सिक्योरिटी सरकारी नौकरी में ही है।
हाँ, वो एक अलग भी, उस पर हम लोग कई बार बात किए हैं, उस उसमें और भी बहुत कारण है।
हाँ हाँ हाँ।
जॉब सिक्योरिटी है, मैट्रिमोनियल प्रोस्पेक्ट्स हैं, शादी अच्छी होगी आपकी अगर।
एक चीज़ और, अब <laughs> सुधार की जो गति है, जो आपने बात कही वो भी इसी से जुड़ती है। इस बात से ये ज़रूर निकल के आता है कि डिजिटल इंडिया और डिजिटल टूल्स समाज में और लोगों में ज़्यादा तेज़ी से फैल गए हैं, लेकिन हमारी ख़ास तौर से भर्ती की और ये परीक्षाएं कराने की, इसमें जो सुधार आना चाहिए समय के साथ, क्योंकि ये समस्या ऐसी नहीं है कि पिछले कुछ सालों से, लेकिन मैं छोटा था मैं तब से सुनता आ रहा हूँ इनको। सुधार की गति और तकनीक बहुत, मतलब उसके मुकाबले बहुत ही रेंगती हुई सी प्रतीत होती है। इतने धीरे ये काम हो रहे हैं।
हर क्वार्टर में, हर आधे साल में हिंदुस्तान में करीब 20-25 लाख लोग नौकरी के लिए और जुड़ जाते हैं, जबकि सुधार हमारे यहाँ लटका ही रहता है। खैर,
मेरा मानना है कि अब जो समस्या है, चूँकि इसका मिस इंटरप्रिटेशन हो सकता, समस्या है, लेकिन ज़्यादातर जो सफल जो अभ्यर्थी हैं वो अभी भी मेहनत के बल से आ रहे हैं, ठीक है।
जी जी जी। जी जी बिल्कुल।
तो आ, ये भारत में कोई भी फिगर छोटा भी हो तो बड़ा दिखता है। तो जैसे एक्सप्रेस ने जो किया वो दिखने में बड़ा फिगर लग रहा है, लेकिन जितनी परीक्षाएं हुई या जितने लोग भर्ती हुए उसके मुकाबले वो बहुत छोटा फिगर है। तो मेरे ख्याल से सेंस ऑफ प्रोपोर्शन लूज हो जाता है जब आप देखेंगे कि इतने सालों में कितनी परीक्षाएं हुई, कितनी भर्तियां हुई और कित और आ, कितने परीक्षाओं का एक्चुअली लीक हुआ, तो वो अभी भी कम है।
अब देखिए,
और और ये अच्छी बात है कि लीक सामने आ रहा है, उस उससे भी हाँ, हाँ, ठीक।
मैं क्यों नहीं, वो अच्छी बात ज़रूर है, पर वो लीक होना नहीं चाहिए ना, उसके लिए इतना।
और वो लीक जो सामने आ रहा है वो जो बहुत ही अवेयर कैंडिडेट्स हैं वो वही सामने ला रहे हैं कि ये लीक हुआ है, क्योंकि वो वो लाना भी एक तरकीब है, उसके लिए भी तरकीब चाहिए आप कैसे जाएं।
खैर हाँ, तो लोग लगे हुए रहते हैं, इसीलिए कितने ही मैसेज आते हैं कि आप हमारी बात उठाइए, सरकार सुन नहीं रही है।
हम्म।
हृदयेश, आप कहना चाह रहे थे?
नहीं, मैंने आनंद की बात को ध्यान से सुना, मोटे तौर पर मैं सहमत हूँ, पर उसमें और नुएंसेस की ज़रूरत है।
हाँ।
नंबर वन, जो आपने कहा कि प्राइवेट और सरकारी में, इसमें हो सकता है मैं आपसे भी असहमत होता दिखाई दूँ, मुझे ऐसा नहीं लगता कि सरकारी नौकरियों के लिए ही बहुत ज़्यादा चाम है। एनेक्डोटल हो सकता है, पर मेरे घर में जो है ऐसे भी लोग हैं, बच्चे यंग जो बात मैं कर रहा हूँ, जिन्होंने आईआईएम को निकालने के बाद आईआईएम में नहीं गए और यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं। ऐसे लोग भी हैं जो यूपीएससी की तैयारी को छोड़ के, and they very bright students, they want to go somewhere else, जो कि प्राइवेट है। तो ये चीज़ ना बड़ी सब्जेक्टिव है, इस पर नहीं जाए। दूसरी चीज़ ये है कि हताशा जो है ना, उसको ऐसे भी देखा जा सकता है, लेकिन उसमें भी कैविएट्स हैं कि बिहार में अगर माहौल ख़राब है और वहाँ रोज़गार नहीं लग रहा है, उद्योगपति नहीं जाना चाहते, तो दिस इज़ वन वेरी बहुत वैलिड पॉइंट है। लेकिन अगर आप सी एस डी एस लोकनीति का दिसंबर अभी बात सुनते हुए मुझे याद आया और मैंने कोशिश की, वो ट्वीट मुझे मिल गया है उनका C S D S Lokniti का, और उसमें जो उन्होंने बताया है कि unemployment is a big issue from common citizen point of view, who said unemployment has increased during last five years in recent. ये लोकनीति सी एस डी एस का सर्वे है, संजय कुमार जो उनके हैं उनका ट्वीट है, ये है ट्वीट पंद्रह दिसंबर का, और इसमें तीन राज्य कम से कम ऐसे दिखाई दे रहे हैं जिनमें गुजरात भी शामिल है, वहाँ अट्ठासी परसेंट ही लोग कह रहे हैं जो Unemployment एक इशू है।
जी।
उत्तराखंड अनदर ऐसे स्टेट जो पिचासी परसेंट लोग कह रहे हैं, यूपी जहां 10 साल दूसरा टेनर कर रहे हैं योगी साहब, वहाँ पर अठहत्तर परसेंट लोग ये कह रहे हैं।
जी।
तो जो फ्रस्ट्रेशन है वो बिल्कुल आनंद ने सही कहा कि ये लीक होना अलग चीज़ है, ये अलग है और वो अलग है, लेकिन लोगों में रोज़गार के लिए बहुत ज़बरदस्त फ्रस्ट्रेशन है। This is a undeniable truth. और रोज़गार बहुत ज़्यादा। अच्छा, अब आप ई श्रम पोर्टल के आंकड़ों को देखिए। ई श्रम पोर्टल के आंकड़ों में भी मैंने बहुत ज़्यादा अध्ययन नहीं है, लेकिन इतना तो सबको पता है वहाँ पर भी कि लोगों में नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोगों की आय बहुत कम है। तो जिन लोगों के पास पैसा मिल भी रहा है तो वो क्यों नहीं आएंगे? चपरासी की तनख्वाह दस हज़ार रुपये से ज़्यादा है और वो कह रहा है कि नब्बे परसेंट लोग दस हज़ार रुपये में गुजारा कर रहे हैं, राइट? तो ये समस्या बहुत गंभीर है और अगर सरकार इसमें इंटरवीन नहीं करेगी तो कौन करेगा? अगर प्राइवेट सेक्टर को भी बूस्ट करना है, वहाँ भी नौकरियाँ आनी है, वहाँ से भी रिट्रेंचमेंट अगर नहीं होना है, क्यों हो रहा है रिट्रेंचमेंट प्राइवेट सेक्टर से? उसमें सरकार की भी कोई जिम्मेदारी नहीं है क्या? I mean these,
नहीं, देखिए, इस बेरोजगारी आ, आ, हमेशा समस्या रही है और अभी भी बहुत गंभीर समस्या है। आ, ऐसा कोई काल बता दीजिए, गरीबी, बेरोजगारी, जो जो मैक्रो इश्यूज हैं, आप पूछिएगा किसी भी, आप क्वेश्चन कैसे फ्रेम करते हैं कि जो समाज में बेरोजगारी है, तो मेरे ख्याल से ऐसा कोई कालखंड नहीं था जिसमें कोई कह रहा कि नहीं है। बढ़ी है, हाँ बढ़ी है, बहुत बेरोजगार दिख रहे हैं, तो बेरोजगारी बड़ी समस्या है, लेकिन जो मैक्रो इश्यूज हैं, पॉवर्टी, बेरोजगारी, शिक्षा की कमी, ये सब जो है ना, ये सब जो मेगा इश्यूज हैं। अब इसमें सर्वे के टेक्निक्स, मेथोलॉजी, वो कैसा रिजल्ट देते हैं, ये सब काफ़ी मायने रखता है। इसका ये मतलब नहीं कि बेरोज़गारी बड़ी समस्या नहीं है। दूसरी बात, लीक और अनफेयर मीन्स और Unemployment तीन अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़।
वो तो मैं कह रहा हूँ, मैंने तो लीक पे बात भी नहीं की, मैं सिर्फ बेरोजगारी पे बात कर रहा हूँ।
मतलब अगर आपने इस विवाद का चर्चा का इसका सबटेक्स्ट बना दिया है Unemployment, तो मेरे ख्याल से वो एक अलग चर्चा है।
मनीषा।
ऐसा कोई भी स्टेट नहीं है जितना हम इलेक्शंस के टाइम ट्रैवल करते हैं जहाँ पे युवाओं ने पेपर लीक और नकल की इशू पे बात नहीं करी हो। हर स्टेट में बहुत बड़े इशू है ये। दूसरा आई थिंक जो एक चीज़ है, ये जो ल्यूक्रेटिव हो गया है बहुत बिजनेस, जो जिस तो आनंद ने थोड़ा हिंट भी करा कि करोड़ों में अब आप पैसा कमा सकते हैं।
हम्म।
आप सरकारी नौकरी के बारे में छोड़िए, स्क्रॉल में एक बहुत अच्छा पीस आया था मेरे ख्याल से एक साल पहले, बलिया का केस था जहाँ पे अमर उजाला के हिंदी रिपोर्टर थे जिन्होंने उजागर करी थी एक नकल का इंस्टेंस, स्कूल में उनको जेल हो गई थी। तो वो इन्वेस्टिगेट कर रहा था कि क्यों जेल हुई, कैसे हुई और ये लीक का मामला क्या था। उसमें मैंने पढ़ा था कि पांच सब्जेक्ट, स्कूल की बात है, हाई स्कूल एग्जाम, पांच सब्जेक्ट्स का गोइंग रेट था पच्चीस से पचास हज़ार तक।
हम्म।
नकल कराने का रेट था पच्चीस हज़ार, जो स्कूल ओनर ही बोल रहे हैं कि पच्चीस हज़ार दे दो हम तुम्हारा नकल करा देंगे। स्कूल के लेवल पे, मतलब स्कूल के लेवल पे स्टेक्स हाई कितनी है? आप दसवीं या बारहवीं का एग्जाम,
मैं आपको बताऊँ, मैंने उन्नीस सौ इक्यानवे में बारहवीं पास की थी, राइट, और मैं यूपी बोर्ड से पढ़ा हुआ हूँ बारहवीं जो की। 1990 में यूपी में कानून बना जिसमें नकल करते हुए पकड़े जाने पे जेल जाने की बात थी, ठीक एक साल पहले, तब मैं ग्यारहवीं में था। <laughs> और हमने देखा हमारे माँ माँ बाप ये कहते थे कि बेटा नौकरी जेल ये पकड़े मत जाना, बेइज्जती मत कराना और भले ही फेल हो जाना, नहीं नहीं देखो जेन्युइन।
सरकार गिर गई थी।
और वो इतना उसके इतने फायदे, जो आप बात आप कह रही हैं, जो आनंद ने बात कही कि ठेके दिए जाते थे, तीन बजे पेपर होता, तीन बज के पाँच मिनट में पेपर लीक हो जाता था बाहर, और तीन बज के पैंतालीस मिनट पर, एक मिनट में पूरा कर लूँ, तीन बज के पैंतालीस मिनट पेपर हल होके अंदर आ जाता था, खुला खुली हुई छूट होती थी।
वो ज, ज, ज,
इस मुद्दे पे बीजेपी चुनाव हार गई थी,
हाँ
जी।
सफाई करने के मुद्दे पे। तो वो ये भी समाज का जो आईना दिखा रहे हैं ना, आनंद कह रहे हैं, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं
जैसे कि हाँ वो सही बोल कल्याण सिंह राणा।
और ये बिजनेस
कि समाज में चुनाव हार गई एक पार्टी, उसमें बहुत बड़ा मुद्दा बुलाया बनाया गया था, मुलायम सिंह यादव की पार्टी जो थी उन्होंने मुद्दा बनाया था कि ये, और उन्होंने दूसरे तरीके उनको अनफेयर होगा, उन्होंने इस तरह से फ्रेम की थी कि आप बच्चों को जेल में नहीं डाल सकते।
राजनाथ सिंह सपा ने जी।
उन्होंने ये नहीं कहा था हम नौकरी, हम नकल को छूट देते हैं, इसको पूरा बताया जाना चाहिए कि आप जो शॉर्ट्स डालते हैं ना उसमें पूरी बात डालिएगा। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा था, उन्होंने कहा था बच्चों को जेल भेजना गलत है, जो कि गलत था, माइनर को यू कांट सेंड जेल, लेकिन इस मुद्दे पर चुनाव वो इतना बड़ा अप्रोर हो गया था क्योंकि इतना बड़ा इतना बड़ा ठेका दिया जाता नकल का।
भाजपा चुनाव आई राजनाथ सिंह मुख्यमंत्री थे।
और ये पूरा जो माफिया है ये पॉलिटिशियंस और पुलिस के बिना तो चल ही नहीं सकता है। इसमें बहुत, जैसे राजस्थान में भी काफ़ी एम एल एज पे वो हुआ था, तो ये एक ऐसा नेक्सस है और मुझे लगता है बहुत ही अंडर इन्वेस्टिगेटेड एस्पेक्ट है ये एजुकेशन का।
सैंतीस लोगों में काफ़ी एमएलए के लोग हैं।
I would really love to see कि न्यूज़पेपर्स में इस पर बहुत इन्वेस्टिगेशन हो, क्योंकि ये एक माफिया की तरह चलता है और इसकी जड़ पॉलिटिक्स तक जाती है, पुलिस तक जाती है और स्कूल्स तक भी जाती है। मतलब ये तो हाई स्कूल की बात है, लेकिन आ, आ, सरकारी एग्जाम्स में भी ये ऑफिशियल्स के बिना नहीं हो सकता है जो ये हो रहा है। तो इस पर बहुत serious investigation from newspapers and of course police investigation से ज़्यादा मुझे कुछ होप नहीं है, लेकिन इसके बारे में मैंने पढ़ा बहुत कम है। और ये अजीब सी बात है क्योंकि ये इशू हर जगह है, हर जगह आप लोगों से मिलोगे जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, कोई हमारा एक साल वेस्ट हो गया, हमारा दो साल वेस्ट हो गया, हमने इतनी मेहनत करी, हमने इतना पैसा, और ये भी समझिए कि काफ़ी लोग जो ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं वो कोचिंग लेते हैं, तो वो एक साल बहुत अपने माँ बापों को समझा के कि हमको एक साल के लिए आप सपोर्ट कर दो, पैसे दे दो ताकि हम शहर में जाके कोचिंग कर लें एग्ज़ाम के लिए, तो उनका पूरा वेस्ट जाता है, वो पूरा उन्होंने जो पैसा लगाया हो। और काफ़ी लोग फिर दूसरी बार एग्ज़ाम नहीं दे सकते क्योंकि उनके पास मीन्स ही नहीं है कि वो दोबारा कोचिंग करें, दोबारा रहें जयपुर जैसी जगह में, या जो भी ये सेंटर्स होते हैं, कोटा, कोटा तो नहीं पर बाकी जो होते हैं, हाँ दूसरा
जी। कोटा भी दूसरी तरह की फैक्ट्री है।
हाँ तो
है but not not for I S.
जी आनंद आप कुछ कह रहे थे।
तो
जैसे हृदयेश जी बता रहे थे चाहे और उससे भी पहले तो वो चीटिंग है वो लीक नहीं है वो तो वो चीटिंग एक अलग चीज़ है। तो चीटिंग एक जैसा हृदयेश जी बता रहे थे एक पॉलिटिकल कॉन्स्टिट्यूएंसी कुछ हिंदी भाषी राज्यों में बना लिया था और अभी भी है कि चीटिंग का संरक्षण जो है वो एक पॉलिटिकल कैपिटल देता है कुछ पार्टियों को खासकर उसमें क्षेत्रीय पार्टियाँ ज़्यादा हैं।
हम्म।
और आ, लेकिन ये भी नहीं है कि पुलिस और प्रशासन और राजनेता के संरक्षण या पैट्रोनेज के आ, आ, बिना कोई माफिया नहीं चल सकता है चल सकता है रिपीटिटिव नहीं चल सकता है।
जी।
लेकिन मतलब उसका संरक्षण जो है हाँ वो नहीं है।
हाँ और उसका स्केल इतना बड़ा नहीं हो सकता।
एक आपको प्रकरण याद होगा रंजीत डॉन का। जो I I M I I T entrance वगैरह का करवाता था तो वो 2005-6 का खैर आप, आप लोग कम उम्र के हैं।
अच्छा।
तो आ, वो आ, मतलब कि वो, वो उसका माफिया ही था वो डॉन का रूप दे दिया गया था उसको यही सब करवाने का।
<laughs> थैंक यू
वो तो इसमें एक चीज़ हम लोग भूल रहे हैं कि ये जो लीक है वो सिर्फ़ नौकरियों के लिए नहीं है वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन में भी है।
हाँ।
एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो प्रीमियर मेडिकल कॉलेजेस हैं या इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं वो सिर्फ़ जॉब के लिए नहीं है।
सब जगह है।
जो हाँ।
स्कूलिंग तक मतलब नाइन्थ स्टैंडर्ड का पेपर के लिए लोग पे कर रहे हैं I was very surprised.
तो उस स्तर पे वही है जो टेंथ ट्वेल्थ का बोर्ड दे रहा है उसके लिए सबसे बड़ा एग्ज़ाम वही उस समय लगता है कि फेल हाँ फेल कर जाएँगे तो ये होगा।
हम्म। हाँ बच्चे आत्महत्या कर लेते हैं डर इतनी उनके लिए हाँ।
स्टेक्स उसके लिए वही हाई कर लेते हैं तो वो एक अलग चीज़ है। चीटिंग अभी जैसे कि यूपीएससी ने इस बार फॉर्म जो भरवाया है उसमें एक प्रावधान डाला है कि आप आपकी जो आपका जो फ़ोटो होना चाहिए वो दस दिन से पुराना नहीं होना चाहिए। वो तो इम्पर्सोनेशन को चेक करने के लिए कि तो इस पर भी कुछ अभ्यर्थी जो हैं गुस्सा हो गए हैं कि अब इसमें जो है सोशलिस्ट लॉजिक्स दिया जा रहा है लॉजिक दिया गया है कि भाई ग्रामीण क्षेत्र में कोई फ़ोटो क्यों नहीं खिंचवा लेगा जो मोबाइल लेके दिन भर गाना सुन रहा है उसको एक फ़ोटो खिंचवाने में हो रहा है कि अब अब इसमें कैपिटल कुछ पार्टियाँ घुस गई हैं कि यूपीएससी ने ये गलत किया है। अब क्यों क्यों? आजकल फ़ोटो
नहीं ठीक बात है ठीक ठीक बात है हाँ।
देखिए देखिए
हाँ उसमें कोई वो नहीं।
हाँ।
राजनीतिक दल जो कह रहे हैं उससे अलग। आपकी मैं आपकी बात से इनकार नहीं कर रहा कि इस इस ये एक बहुआयामी समस्या है और इसके बहुत सारी प्रॉब्लम है बहुत सारे उसमें नुक्ते चीनी है।
तो कौन इनकार कर रहा है यहाँ पर बैठा हुआ इस बात से?
नहीं नहीं पर जो आनंद ने कहा ना कि ये अलग अलग चीज़ें हैं ये अलग अलग होते हुए भी इन सबका मूल ना वो वहीं पे जाता है बेरोजगारी पर। उसका कारण ये है इन इंडिविजुअल एग्ज़ाम्स की वैल्यू जो बढ़ रही है लोगों की नज़र में जिसकी वजह से वो इतने पैसे खर्च कर रहे हैं वो इसीलिए है क्योंकि उपलब्ध नहीं है वो क्या बोलते हैं अपॉर्चुनिटीज़ लाइक अवसर बहुत कम हो गए हैं। आप देखिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी जो टॉप के स्टूडेंट हैं आप छोड़ दीजिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और ग्रुप डी की जो परीक्षाएँ जिनकी हमने एग्जाम्पल दी है अभी, ऊपर की बिल्कुल लेयर पे भी, चाहे आप सेंट स्टीवंस देख लें, चाहे बड़े बड़े कॉलेज डी के देख लें, कट ऑफ निन्यानवे प्रतिशत है। मतलब आप निन्यानवे प्रतिशत अगर लाए हैं तो आपको कई कॉलेजेस में नहीं मिलेगा, क्योंकि आपको निन्यानवे पॉइंट तीन चाहिए थे।
सर अब वो सिस्टम हट गया, अब एंट्रेंस एग्ज़ाम आ गया, एंट्रेंस एग्ज़ाम आ गया दो साल नहीं, अब हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया है कि आपको मानना पड़ेगा इस डिफेंस को।
अब तो अगर सी आ गया, लेकिन शायद वो शायद वो सेंट स्टीफेंस में लागू नहीं होता कुछ उसमें। लेकिन क्यों? हाँ हाँ लेकिन सी के आने से मुझे लगता है एक अच्छी बात हुई है।
थोड़ी सी राहत हुई है, पर
हाँ उसमें स्कूल की भी वेटेज है विच इज़ गुड क्योंकि आपके नंबर के बाद अगर टाई ब्रेकर करना हो ऐसा कुछ है कि अब स्कूल की वेटेज भी रहेगी।
और ये सारी दिक्कत घूम फिर के वहीं आ जाती है। अब देखिए, जैसे मनीषा ने बताया कि लगातार अगर आप मॉर्निंग शो चुनाव के समय देखें तो पब्लिक, खासतौर से छात्र ये बात करते आ रहे हैं। पर इसके अलावा एक दूसरा आंकड़ा जो है, लगातार खबरें आ रही हैं और ये कई साल में बहुत सारे अलग-अलग मीडिया संस्थानों ने किया है कि जो गवर्नमेंट की ओपन पोजीशंस हैं, वहाँ जो खाली जगह हैं, जैसे रेलवे में जो जगह उतनी जिन्हें कर्मचारी चाहिए उसके आधी खाली हैं और सरकार उसे भरने के लिए राज़ी नहीं दिखती। ये दिल्ली यूनिवर्सिटी में अभी भी प्रदर्शन चल रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्चुअल लोगों को परमानेंट नहीं किया जा रहा, जबकि जगहें खाली हैं। यही हाल बिहार बोर्ड का है, यही हाल यूपी बोर्ड का है और और राज्यों में भी अलग-अलग संस्थानों में ऐसा होगा। सरकार अपनी खाली जगहों को भर नहीं रही है और वो अगर लोगों को हायर कर रही है तो वो ठेके पर कर रही है, एक साल के, दो साल के, जो अपने आप में एक दूसरे तरह की फिर वो माफिया शुरू कर देता है ठेके वाला। तो सरकार ये तो कह रही है कि हम मिनिमम गवर्नमेंट लाएंगे, लेकिन असल में वो हमारी ज़िंदगी में दखल दे रही है। मिनिमम गवर्नमेंट वो केवल अपनी स्ट्रेंथ में हो गई है कि उसके पास लोग कम है। प्राइवेट में जब से नौकरियां जानी शुरू हुई, और ये केवल आईटी सेक्टर की बात नहीं है, हमने कोविड के टाइम पे न्यूज़लॉन्ड्री ने भी रिपोर्ट किया था और उन्हें भी पत्रकारिता क्षेत्र में करीब सत्तर प्रतिशत नौकरियां गायब हो गई, है ना। यही हाल हुआ हॉस्पिटैलिटी सेक्टर का, जहां अस्सी प्रतिशत तक जॉब चले गए थे, थोड़े वापस आ गए लेकिन वो आधे भी वापस नहीं आए जितने चले गए थे। यही हाल है डिलीवरी सर्विसेज का। अब आप देखिए, अगर केवल एक एनेक्डोटल मैं एग्जांपल दूं, पहले डिलीवरी में मुझे मतलब बीस से लेके मध्य आयु तक के, अपने आयु तक के लोग दिखते थे। अब मुझे बहुत बूढ़े बूढ़े लोग भी और बहुत यंग लोग भी दिखने लगे हैं जो केवल डिलीवरी करने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि और जगह नौकरियां नहीं बची हैं। हम अपने विषय की तरफ बढ़ते हैं अगले।
रामदेव।
<laughs> नहीं नहीं, रामदेव नहीं, राज्यसभा वाला।
तीन था, रामदेव भी है ना।
रामदेव भी हैं, रामदेव जी पे पहले बात कर लेते।
हाँ कर लिया।
तो उसका तो मैंने शुरुआत में जिक्र कर ही दिया था, हमने बात करी थी बाबा रामदेव पर। अब कोर्ट ने भी टिप्पणी कर दी है कि आपको लगता है कि वो बदलेंगे या उनके ऊपर कुछ सरकार
नहीं नहीं टिप्पणी
वो,
की चाबुक चलेगा?
हाँ टिप्पणी थोड़ा क्लियर है हाँ।
जैसे क्या है कि उस
जो ऑर्डर में शायद ऑर्डर में पतंजलि एंड बालकृष्ण का के बारे में
उस दिन उस
हाँ हाँ जी,
लिखा है।
हाँ।
नहीं तो उसमें दो जो अभी आदेश आया है कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट का कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट जो उन्नीस सौ इकहत्तर एक्ट के अंतर्गत तो उसमें उसमें जो दो बेंच टू जज बेंच था मेरे ख्याल से जस्टिस हिमा कोहली थी और आसिफाउल्लाह अमानुल्लाह।
हाँ हिमा और और अमानुल्लाह।
तो अमानुल्लाह ने तो एक बार कहा था कि जो एड में जो दो फोटोग्राफ्स हैं वो दोनों पे कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट हो लेकिन बाद में बाद में लास्ट में ऑर्डर में जो है संस्था जो है पतंजलि और बालकृष्ण ये दोनों पे।
हम्म। हाँ एमडी जो है उनके।
आ, जो नवंबर 21 का ऑर्डर है सुप्रीम कोर्ट का तो नवंबर 21 का ऑर्डर जो है वो drugs and magical remedies prevention act उन्नीस सौ चौवन उसके अंतर्गत है कि खासकर भ्रमणात्मक जो उसमें प्रचार है जो विज्ञापन
हम्म।
भ्रामक प्रचार।
भ्रामर भ्रामक प्रचार वो उस तरह के विज्ञापनों पर है कि ये नहीं होना चाहिए। तो एक बार उसमें जो वकील थे इनके जो पिटीशन जिन्होंने दिया था उस पर उन्होंने कहा कि ये कोर्ट के इस फैसले की भी अवमानना कर रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में कह रहे थे कि कोर्ट का ये फैसला गलत है। तो हिमा कोहली ने कहा कि आ, हम उस पर अभी नहीं जाएँगे हम इस ए, जो जज थी तो उन्होंने कहा कि हम सिर्फ़ इस पर जाएँगे कि पिछला जो ऑर्डर है उसका पालन हुआ या नहीं हुआ।
हम्म हम्म। पालन नहीं हुआ राइट।
अब ये इन सब बहस में हम नहीं जाएँगे कि उन्होंने क्या कहा नहीं कहा उसमें। और पिछले तो फिर जो सेंटर से जो वकील थे उन्होंने कहा कि आयुष इस पे नोडल एजेंसी है और हम अपने कंसल्टेशंस कर रहे हैं और जो है ये वायलेशन तो है और कंसल्ट ये किस लेवल का वायलेशन है इस पर कंसल्टेशन है उन्होंने चार स्टेजेस बताए जो अभी मुझे याद नहीं है। और तो हिमा कोहली ने कहा इसको मैंने फॉलो किया तो कुछ आर्गूमेंट्स को दूसरे पर्पज़ से मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ।
हम्म हम्म।
तो उस उन्होंने कहा कि ये जो है ये कंसल्टेशंस का नेचर क्या था? तो फिर उन्होंने बोला अंतरिम तौर पे हम ये एक जज जजमेंट पास करते हैं कि ये कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट में लगेगा उन्नीस सौ इकहत्तर के नियम के अनुसार।
जी। जी।
तो यही है। तो मूल तौर पे इन पर जो आरोप है वो वही है जो drugs and magical remedies prevention of objectionable advertisement act उन्नीस सौ चौवन के अंतर्गत ही इनको लगा है।
जी।
अब हृदयेश, आप और मनीषा कुछ बोले, मैं एक चीज़ और सवाल जोड़ रहा हूँ, वो भी बोल दीजिएगा कि बाबा रामदेव की कंपनी और ये उनको
नहीं मैं अब मुझे लगता है आप बाबा रामदेव की जगह ज़्यादा कहने में तो वो ठीक है पतंजलि बोलेंगे तो मैं कंफर्टेबल हाँ हाँ क्योंकि बाबा रामदेव एक फेस है उसको अकेला कोई आदमी इतना नहीं कर सकता उसके पीछे।
नहीं, असल में अब देखिए वो एक आम इंसान तो चेहरा ही देखता है ना, आप ज्ञानी लोग हैं, मैं तो केवल
उन पे उन, उ, उ, उन पे कंटेम्प्ट ऑफ़ कोर्ट नहीं लगा है।
इसलिए मैं कह रहा हूँ हाँ।
आप ज्ञानी लोग हैं, आप ये कर सकते हैं, आम आदमी को थोड़ी समझ आता।
नहीं ज्ञानी नहीं हम हाँ।
तो बाबा रामदेव की कंपनी पे जो ये <laughs> जो ये आक्षेप लगा है, तो उनके इस अहंकार के पीछे क्या सत्ता का समर्थन ही है? मुझे तो और कुछ नहीं लगता।
नहीं एक है कि जो पिटीशन इंडियन मेडिकल एसोसिएशन
जी।
हाँ।
ने किया था और मेरे ख्याल से ये सब भी मुख्य बात उनके आर्गूमेंट में नहीं थी कि ये क्या दावा कर रहे हैं।
जी।
उनका मुख्य आर्गूमेंट था कि हमें नीचा दिखा रहे हैं कि ये लोग एलोपैथी ऐसे बोलते हैं ये हाँ हाँ ये लोग ऐसा बताएँगे आपको ये लोग।
हाँ, medical mafia, he uses specific terms like medical mafia, doctor का माफिया।
देखिए उसमें तो उनके अज्ञान की कोई पराकाष्ठा नहीं है।
ये जैसे पहले है ना कि कोका कोला एडवर्टीजमेंट करता था तो दिखाता था कि पेप्सी बंदर है चाहे बंदर कोई लेकर घूम रहा है।
नहीं बात अज्ञान की नहीं है। हम्म। हम्म।
तो मतलब कि आप जो है डायरेक्ट अटैक जो है तो एडवर्टीजमेंट जो स्टैंडर्ड्स काउंसिल ऑफ़ इंडिया है उस उसके भी इसमें
और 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 हम्म। और और, और दूसरी बात उसमें जो है बाबा राम, रामदेव के साथ कई लोग खड़े होंगे उसमें कोई गलत है उसके याद दे रहा हूँ पर जो इनकी बात है उसको बोल्स्टर करते हुए मैं कह रहा हूँ वो बाबा रामदेव खुद भी कहा करते हैं आपको तो ठंडा मतलब टॉयलेट क्लीनर।
डिस्पैरेज नहीं कर सकते आप बेसिकली।
जब वो योगा कराते थे शुरू में तो कोला के खिलाफ इसलिए आमिर खान और जब ऐड करते थे उसका तो बाबा अपने हाथ से ठंडा मतलब टॉयलेट क्लीनर फिर सब कहने लगे थे वो।
हाँ अच्छा हाँ।
ये तो बहुत ही पॉपुलर हुआ था कि आप अपना टॉयलेट साफ कर सकते हैं।
राइट हाँ तो लोग कहते थे कि आमिर खान जिस डब्बे से निकालता है कोला को बाबा ने वहीं डाल दिया। देन ही वाज वो तब वो बहुत पॉपुलर हुए थे उस दौरान।
That was his start and he was very popular.
अब मैं अब मैं आपके सवाल के जवाब जो है वो जो भी आपका सवाल था मैं अपनी बात कहना चाहता हूँ ठीक है?
जी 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 जी। जी जी।
क्योंकि आप अपने हिसाब से सवाल पूछ रहे हैं तो मैं जवाब क्योंकि आनंद ने सारी बातें कह दी और मैं उसको दोहराना नहीं चाहता वो रिपीट हो जाएगा।
जी जी।
एक सवाल ये है कि दवाइयाँ एलोपैथिक होती हैं जो अंग्रेज़ी दवाइयाँ जिनका पूरा रिसर्च और आधार होता है मैं उसका कोई यहाँ पर प्रमोटर के तौर पर नहीं बैठा हूँ उसमें बहुत प्रॉब्लम बहुत फेक दवाइयाँ आई हैं बहुत बड़ा, बड़ा बाज़ार है जिसको पुश कर रहे हैं वैक्सीन भी उसमें शामिल है। एक दवाइयाँ आती हैं यूनानी एक दवाइयाँ आती हैं आयुर्वेदिक राइट?
और
आयुष मंत्रालय इस तरह की दवाइयाँ जो नॉन एलोपैथिक दवाइयाँ हैं उनके लिए आयुष मंत्रालय सेटअप किया गया सरकार उसे बिग वे आगे बढ़ा रही है। लेकिन बहुत बड़े सवाल हैं और मैं जो भी कह रहा हूँ वो एक्सपर्ट्स के कहने के हिसाब से दे रहा हूँ। जैसे एक हैंडल है विवादास्पद है लेकिन थोड़ा बहुत लेकिन उसमें काफ़ी समझदारी की रिसर्च भी दिखती है लिवर डॉग का। ठीक है पिछले
वो केवल विवादास्पद उनके लिए जो भरोसे पे विज्ञान से ज़्यादा विश्वास रखते हैं।
जो हाँ नहीं मैं इसलिए कह रहा हूँ ना मैं उसको थोड़ा मैं एहतियात के साथ बात कर रहा हूँ।
<laughs> जी जी।
तो अब इसमें एक बात समझने की है पहले एक धारणा थी कि आयुर्वेदिक दवाएँ कुछ भी करती हैं फिर लोगों को समझ में आया नहीं आयुर्वेदिक दवाएँ कोई असर करती हैं इसका प्रूफ नहीं है। तो ये आर्गुमेंट पुश किया गया चलो आयुर्वेदिक दवाओं से कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन अब जो दिनेश ठाकुर और मिस्टर रेड्डी ने जो किताब लिखी है द पिल द ट्रूथ पिल, उसमें भी ये बात कही है और उन्होंने पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की जो मैं शुरुआत में जिक्र कर रहा था उसकी जो साइटेशन है उनका जिक्र किया है कि बहुत खतरनाक एलिमेंट्स प्राइवेट आयुर्वेदिक दवाओं में पाए गए हैं, यूनानी दवाओं में पाए गए हैं, स्टेरॉइड्स वगैरह जो कि असर को बढ़ाने के लिए, और वो आपके स्वास्थ्य पर बड़ा कुप्रभाव डालते हैं।
जी।
जैसे एक रिसर्च ये आई कि जो गिलोय का जो पानी है जो लोगों ने बहुत पिया उबाल के काढ़ा, उसने कोरोना के टाइम में बहुत लोगों को नुकसान पहुंचाया।
हम्म।
ठीक है, तो इस चीज़ों को जाके अगर आप पढ़ें, ये उपलब्ध है, तो ये एक सवाल रहा है। अब ये उम्मीद की जानी चाहिए, अब अगेन मैं आ रहा हूँ कि सरकार जो है वो एक नोडल सब कुछ देख रही है ना, वॉच डॉग सरकार का भी काम है इसको नियंत्रण करना, उसी के अंदर आयुष मंत्रालय भी है। तो इन भ्रमों को दूर करा, ये कर, ये हमने कई बार देखा कि जैसे मंत्री खड़े हो गए आयुर्वेदिक दवाओं में कोरोनिल, कोरोनिल नाम ही ऐसा है जैसे कोरोना से जुड़ा हुआ, आपने तो पूरा उसमें प्रोग्राम किया उस वक्त जो जिस तरह से प्रचार किया। तो ये एक इशू है कि आयुर्वेदिक दवाएं, यूनानी दवाएं, बहुत सारे लोग कहते हैं it worked work like magic, पर वो एनेक्डोटल हो सकता, कितना वो रिसर्च में खरी उतरती हैं और जो अंग्रेजी दवाएं हैं उनका कितना बड़ा रैकेट और कितना बड़ा उनके अंदर नकलीपना है ये है। लेकिन इन सारी चीज़ों का एक समग्रता में अध्ययन और उस पर एक अनहरीड ओपिनियन।
और आई थिंक हमें चाहिए कि आयुष मंत्रालय प्रॉपर स्क्रूटनी और वो बनाए जिस जो हैवी मेटल्स पाए जाते हैं कुछ दवाइयों में आयुर्वेदिक, तो एक ओवरव्यू होना चाहिए रादर कि आई डोंट थिंक ये आयुर्वेदा के अगेंस्ट या फॉर डिबेट होना भी चाहिए।
हम्म।
एक ट्रेडिशन है कंट्री में, अगर आपने एक मंत्रालय बनाया है तो उसकी बेस्ट प्रैक्टिसेस आगे आएँ और उस पर ट्रांसपेरेंसी हो कि भाई इंग्रेडिएंट्स क्या हैं क्या नहीं है। और बाबा रामदेव का प्रॉब्लम ये तो एक है ही कि जो मेडिकल काउंसिल का बड़ा प्रॉब्लम है कि भाई आप बोल रहे हो कि हम माफिया हैं, वो स्पेसिफिक वर्ड यूज़ करते हैं कि मेडिकल माफिया से बचिए, ये आपका कभी बीपी क्योर नहीं कर सकते, आप मेरे पास आएंगे तभी आप ठीक होंगे, अब यहाँ जाएंगे मत, आपको फंसा देंगे, उलझा देंगे, जो कि लोगों पे बहुत रेजोनेट भी होता है बिकॉज एट सम लेवल्स हर, हर किसी ने हॉस्पिटल्स में एक माफिया इनकाउंटर करा है। ये एक बहुत रेगुलर प्रॉब्लम जो लोगों के साथ होती है कि ओवर चार्जिंग ऑफ बिल या फालतू का डायग्नोसिस कर दिया आप पे, तो ये इसीलिए लोगों का रेजोनेट होता है।
एक मनीषा, एक समय था, एक एक समय था छोटी समय के लिए मैं बहुत थिकली हेल्थ कवर करता था, तो उस वक्त मैंने जो भी बातें देखी, लोगों से बात की, वो ये कि हमारे सरकारी अस्पताल ना खास तौर से गरीब और मध्यम वर्ग के लिए बहुत, और इवन जो लोग वेल ऑफ हैं उनके लिए, इसलिए कई बार राहत बनते हैं उनकी तमाम कमियों के बावजूद। Number one, during the pandemic only जो, जो, जो सरकारी हॉस्पिटल होते हैं वो संभालते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल पीछे हट जाते हैं या वहाँ बहुत परेशानी होती है। दूसरी बात यह है कि प्राइवेट हॉस्पिटल का जितना मामला है वो इंश्योरेंस बेस्ड है, इंश्योरेंस कार्ड बेस्ड, जैसे आयुष्मान भारत है। लेकिन क्या होता है कि वो टर्शरी केयर देता है आपको। टर्शरी केयर मतलब जब आप एडमिट हो जाते हैं तब कार्ड comes into play ठीक है? लेकिन जब आप बीमार हो रहे हो तो सर, तो सरकारी अस्पताल बहुत इंपॉर्टेंट उस उस वक्त होते हैं ना। तो इसलिए लोग जो प्रताड़ित हो जाते हैं और आयुर्वेद और इसका सहारा इसलिए लेते हैं क्योंकि एक तो इतनी खर्चीली खर्चीला इलाज है प्राइवेट हॉस्पिटल्स में और जैसे बहुत बड़े बड़े घोटाले सामने आए हैं
प्राइमरी हेल्थ केयर सेंटर।
ओवर डायग्नोसिस का तो हर कोई बोलेगा कि
जबकि मतलब ये तक घटनाएँ सामने आई हैं कि लोगों को आईसीयू में मरने के बाद जो है उनको आईसीयू में एक दिन ज़्यादा रख दिया और ये ये फ्रॉड इस तरह तो घबराए रहते हैं।
एग्जैक्टली. सेल्स बेसिकली उनका सेल्स का मामला है।
तो मुझे लगता है किसी हद तक ये भी एक है जो लोग फिर टर्न होते हैं कि दूसरी हम
देखिए ऐसा है
लेकिन हम चाहेंगे कि पता मतलब मुझे लगता है आयुर्वेदिक ट्रेडिशन में पतंजलि बहुत मतलब
मतलब पब्लिक हेल्थ केयर बहुत स्ट्रांग होना मेरा एक लाइन में ये है कि वो बहुत ज़रूरी है ताकि सारी व्यवस्था ठीक से चले।
अगर आपको प्रमोट भी करना है तो कुछ रेगुलेशंस चाहिए हमें कि आप किस किस उसमें आयुर्वेदा इंटरवेंशन हो सकता है, कौन सी टाइप की मेडिसिन अगर बिक रही हैं तो उनमें क्या इंग्रेडिएंट्स होने चाहिए, किस लेवल की ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, ताकि तब लोगों का विश्वास भी बढ़ेगा और बेनिफिशियल भी रहेगा।
जैसे लेबलिंग लॉज कहते हैं वेरी स्ट्रांग लेबलिंग लॉज वो
मुझे लगता है कि हाँ हाँ।
देखिए इसके दो एस्पेक्ट हैं। पहला औषधि पर मैं बाद में आऊँगा जो आपने अस्पतालों वाली समस्या बोली। प्राइवेट सेक्टर में धांधलियाँ इस बात की कोई मतलब इस पर कोई सवाल नहीं है कि धांधलियाँ हर सेक्टर में होती है हिंदुस्तान में और वो मेडिकल सेक्टर में भी है। लेकिन भारत सरकार की कमी इसमें नहीं है कि वो उसको रेगुलेट नहीं करती। भारत सरकार की सबसे बड़ी कमी और मुझे अच्छे से याद है कि दिलीप ठाकुर जी से ही हमारी एक बार बात हुई थी।
दिनेश ठाकुर।
दिनेश ठाकुर जी से सॉरी तो प्राथमिक चिकित्सालय जो हैं जो फ़र्स्ट प्राइमरी केयर सेंटर जो होते हैं जो छोटी छोटी जगहों पे हैं वहाँ पर अधिकतर वो पूरी तरह से वो बने हुए नहीं है ठीक से बने हुए हैं तो वो व्यवस्थित नहीं है वहाँ पे चिकित्सक नहीं है वहाँ पे दवाइयाँ नहीं पहुँचती। सबसे बड़ा कारण जो स्पेशल जो स्पेशलिस्ट हैं उनके पास भीड़ लगने का यह है कि बीमारी को लोगों को पहले स्तर पे इलाज नहीं मिलता और उसमें वो सबसे ज़्यादा झोला छाप के चक्करों में फंसते हैं। दूसरी चीज़ जो आपने कही जो हम बात कर रहे थे मैं दवाइयों पर तो देखिए आयुष की तो बात ही मत कीजिए। आप आयुर्वेद की बात कर रहे हैं वो तो होम्योपैथी भी सपोर्ट करता है। हमारे प्रशासक बिल्कुल गोबर गणेश हैं इसमें। देख, मुझे कहने में इसमें कोई रख नहीं है उन्हें धेले भर की अकल नहीं है वैज्ञानिक चीज़ की। होम्योपैथी जर्मनी में शुरू हुई और वहाँ डिबंक हुए उसे दशकों बीत चुके हैं। होम्योपैथी काम करती है इसका कोई वैज्ञानिक प्रूफ इस दुनिया में किसी को नहीं मिला लेकिन हिंदुस्तान उस झुंझुने को अब भी बजा रहा है क्योंकि लोगों को लगता नहीं मीठी दवाई है ठीक हो जाएगा इससे और एनेक्डोट पे सारा खेल चल रहा है। ये बात मेडिकल फ़ील्ड के तो लोग कहते हैं बहुत ज़्यादा कही गई है लेकिन उसका विरोध जिस तरह से हिंदुस्तान में होता है और सरकारी स्तर पर भी वैसा कहीं नहीं होता। तो आयुर्वेद का तो फिर नंबर बाद में आएगा क्योंकि उसके साथ तो सांस्कृतिक टैग भी जुड़ा हुआ है। एलोपैथी की लोग बात करते हैं एलोपैथी भी उसे कहा जाना बंद हो गया। एलोपैथी वो पहले कही जाती थी वो आर्केइक टर्म है वो अब मेडिकल साइंस से निकल चुकी है इसे मॉडर्न मेडिसिन कहते हैं। प्राइस गाउजिंग होती है दवाइयों में जो महंगापन है दवाइयों का।
या फिर रिसर्च के नाम पे प्राइवेट कंपनियां कई बार बहुत ज़्यादा वैक्सीन्स का, जैसे आपने बात की, चार्ज करती हैं।
पेटेंट लॉस को लाया जाता
ये बात ठीक है कि उसमें चक्कर है, लेकिन आपको याद रखना चाहिए भारत की सरकार और कोर्ट तो इस मामले में दुनिया के कोर्ट से कहीं ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते रहे हैं। हमारे यहाँ दवाइयों में मिलावट की दिक्कत भी आई है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सभी चीज़ों को डिस्कार्ड कर देंगे जो विज्ञान में प्रूव होती आई हैं लगातार। लेकिन हमारी सरकार, आप देखिए, आयुष में छोड़ दिए उसको, यूनानी को बढ़ा रही है, सिद्ध को बढ़ा रही है। मैं तो जानता भी नहीं सिद्ध औषधि कौन सी होती है। ये सात तरीके को प्रमोट करते हैं ना, उन सात में से एक सिद्ध है, मुझे पता भी नहीं सिद्ध क्या है, सिद्ध औषधि कौन सी होती है। लेकिन आपको कुछ चीज़ें बिल्कुल ठोस वैज्ञानिक स्तर पर ही बढ़ानी चाहिए। जो देश और मैं तो लगातार कहते भी रहते हैं अलग अलग विषयों पे, पर हमारी सरकार और नेता और कई मामलों में जनता भी इससे बिल्कुल लाइक छूना नहीं चाहती उसको, तो ये अलग परेशानी है। आप कुछ कह रहे थे हृदय?
नहीं, मैं यही बात पब्लिक हेल्थ के बारे में बात कर रहा था और ये बात कर रहा था कि एलोपैथी का नुकसान, जो मॉडर्न मेडिसिन जिसको आपने कहा उसका नुकसान है या फ़ायदा है, इट इज़ ऑन रिकॉर्ड ना।
हाँ,
आयुर्वेदा में आप आज कुछ कह रहे हो, कल कुछ कह रहे हो और परसों कुछ कह रहे हो, तो ये एक बड़ी, या और भी दूसरी यूनानी या आयुष मंत्रालय की उसमें, हाँ, तो ये एक बड़ी समस्या है और इसमें इसको इसको कोई ऐसा मुद्दा बनाना, इमोशनल मुद्दा बनाने वाली बात ही नहीं, आपके स्वास्थ्य से जुड़ा हुआ मुद्दा है, राइट।
सिद्ध कौन सी है मुझे तो पता भी नहीं, सिद्ध कौन सी होती है।
अगर उसमें कोई मिलावट है की बात आ रही है तो उसकी जांच होकर पता चलना चाहिए।
भारत सरकार अभी एक कानून लाने वाली थी कि आपने होम्योपैथी की अगर एमबीबीएस के इक्विवेलेंट वो बैचलर करी हुई है तो एक साल की ट्रेनिंग से फिर आप ये मॉडर्न मेडिसिन प्रिस्क्राइब करने लगे। तो इसके खिलाफ डॉक्टर काफ़ी काफ़ी खड़े हो गए थे कि भाई आप ऐसा कैसे कर सकते हैं, उन्होंने वो पढ़ाई करी नहीं है।
और एक लाइन मैं ये भी बोलना चाहता हूँ कि ये कहने का मतलब, कई लोग कहते हैं आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है और मैं बार बार बहुत इस बात को कॉन्शियस रहता हूँ कि जाता है सोशल मीडिया में कि ये तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स के दलाल हैं या उनके लिए कर रहे हैं, तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स की बुराइयों के खिलाफ सबसे ज़्यादा बोलने वाले लोग भी वही हैं जो ये कह रहे हैं कि आयुर्वेदा और यूनानी और आयुष मंत्रालय को should come clean on these things, because medical sector पूरा जो है ना पब्लिक हेल्थ से जुड़ा हुआ है और एक एक सरोकारी मुद्दा है, गरीब आदमी से लेके अमीर आदमी तक हर जगह।
जी,
नहीं नहीं
आप लोगों को इसमें कुछ और जोड़ना हो तो जी जी जी
मेरे ख्याल से जो पैरेलल सिस्टम्स हैं मेडिसिन के, वो आयुर्वेद हो यूनानी हो, उसको प्रमोट करने में कोई दिक्कत नहीं है अगर उसके उसका जो पैटर्न है उसको सही ढंग से रखा जाए, क्योंकि पॉसिबिलिटीज़ क्लोज करना, संभावनाओं को ख़त्म करना, ये भी अनसाइंटिफिक है कि आप ओपन नहीं हैं डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ को, और वो भी एक ऑर्थोडॉक्सी ऑफ साइंस आ जाती है उसमें।
जी।
तो वो नहीं, क्यों, क्योंकि एक लेवल पे जो है ना, एक साइंस भी क्लोज सिस्टम हो जाता है अगर आप पॉसिबिलिटीज़ के लिए खुले नहीं हैं, तो वो है। जैसे कि मेरे ख्याल से जो बहुत निरक्षर आदमी भी है और वो भी इमरजेंसी में जो है और आपातकाल में वो आयुर्वेद के पास नहीं जाता है।
हम्म।
जी।
वो वो भी जानता है कि जो है हर्ब्स हैं, नेचुरल हर्ब्स हैं, उस वो केयर करेंगे कुछ लॉन्ग टर्म चीज़ें। और जैसे ये जो जिसका ये प्रचार भी कर रहे हैं कि ये कर क्योर कर देगा, उसमें से कौन सी ऐसी बीमारी है जो इमीडिएट अटेंशन चाहती है और उसका ये प्रचार कर रहे हैं?
लिवर सिरोसिस।
वैसे तो वो उसमें बीपी है, ये थायराइड वगैरह सब सब लॉन्ग टर्म और ज़्यादातर उसमें जो है कुछ ऑटो इम्यून डिजीजेस का भी करते हैं।
जी हाँ बताइए। ऑटो इम्यून डिजीज को कोई हर्ब ठीक नहीं कर सकती।
जैसे जिसको केयर नहीं किया जा सकता। तो मेरे ख्याल से आयुर्वेद का सही स्वरूप ये रखते 2005 के आसपास जब एक टेलीजेनिक फेस के तौर पे ये टेलीविज़न चैनलों से आस्था वगैरह से पॉपुलर हुए थे, उसके आयुर्वेद के लिमिट्स, क्योंकि हर्ब्स हैं कुछ कुछ उसमें नेचुरल प्रॉपर्टीज़ होंगी, कुछ हो सकता है लाभदायक हों, कुछ कुछ चीज़ें जो हैं वो तो एलोपैथी डॉक्टर जो इंग्लिश मेडिसिन का वो भी आयुर्वेद का प्रेस्क्राइब कर देते हैं कि ये जैसे कि पाचन वगैरह में, जैसे पुदीन हरा वगैरह।
हाँ।
नहीं मैंने मेरे कहने का मतलब जो
या अगर आपको कॉफ हो तो मुलेठी बहुत
तो
अनसाइंटिफिक claim by any
मुझे हाँ।
हाँ तो ये वो तो मैं, मे, मेरे ख्याल से कि रामदेव जी की सबसे बड़ी कमी रही है जो है कि एक ही साधे सब सधे सब साधे सब जाए,
any system मैं कह रहा हूँ अगर एलोपैथी।
जी।
वो सभी चीज़ों में बोलने लगे। वो दार्शनिक भी वही हैं, वो मार्केटिंग गुरु भी वही हैं, एफएमसीजी के भी जो है वो भी हेड वही हैं। तो वो अब सभी चीज़ साधने लगे कि हम ये भी हैं, वो भी हैं, वो भी हैं। अरे तो आप एक जो है एक चिकित्सा व्यवस्था है जिसकी सीमाएं हैं, अगर आप वहाँ तक सीमित रखते और इसको लोकप्रिय करते तो उनकी उनका जो लेगेसी है ज़्यादा जो है कंस्ट्रक्टिव रहता है।
हम्म you right, very right.
जी। देखिए, मैं केवल अंत में एक बात कहूँगा, हमने तो वो तीन पार्ट सीरीज भी करी थी, लाल, माफ़ कीजिए, लाला रामदेव नहीं, बाबा रामदेव के ऊपर, उनके जो धांधली है ज़मीन को लेकर, और उन्होंने तो कहा है कि आप मेरी दवा खा के आपकी आर्टरियाँ भी साफ़ हो जाएंगी जो डॉक्टर भी नहीं कर सकते, तो उनके दावों की तो खैर सीमा ही नहीं। हम अपने अंतिम विषय की तरफ बढ़े उससे पहले एक लेटर है वो पिछले हफ्ते का था, उसको हम पढ़ लेते हैं। पिछले हफ्ते रह गया था, मैं माफ़ी चाहता हूँ। ये सोम शुभ्रो चौधरी ने भेजा है। वो कहते हैं, नमस्कार, मैं एनएल ऐप के बारे में पूछना चाहता था, कुछ दिनों से कुछ दिक्कत आ रही है। चित्रांशु का ईमेल आया था कि रविवार तक ठीक हो जाएगा, पर आज सोमवार को भी थोड़ी दिक्कत आ रही है। एक सवाल था, काफ़ी दिनों से सुन रहा हूँ पंजाब और हरियाणा में भी पानी का स्तर काफ़ी नीचे गिर गया है। यह इस वजह से भी है क्योंकि ऐसी फसल उगती है जो बहुत पानी चाहती है।
इसका कोई इलाज है जो वास्तव में हो सके? हम सुनते हैं कि धान की फसल की जगह कुछ और उगना चाहिए। किसी और राज्य ने यह अब तक लागू किया है, ये मैंने नहीं सुना। तो क्या हम पानी के ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहे हैं? और दूसरा, वो कहते हैं, अभिनंदन की मजबूत कोशिश अंग्रेज़ी नहीं बोलकर हिंदी बोलना बहुत मज़ेदार लगती है। मुझे भी कुछ ऐसी ही दिक्कत है। कमाल है कि कुछ भला बुरा या असंसदीय बोलने में हिंदी फटाक से आ जाती है, पर बहस या चर्चा में मेहनत लगती है। हिंदी और पढ़ना चाहिए मुझे। एक किताब की अनुशंसा करना चाहता हूँ, पैगी मोहन की Wanderers Kings Merchants, the story of India through its languages. आपका शुभ दिन तक शोम। शोम, आपके पत्र के लिए धन्यवाद। और ये बात सही है, चर्चा में पहले भी कई बार ये मुद्दा उठा है, लाइक वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स का, पानी का। और देखिए वो भाषा सारी अच्छी होती है जो आप बोलना चाहें, पर हाँ उसे हंसी तो आती है अभिनंदन को हिंदी बोलने की <laughs> प्रयास करते हुए सुनकर।
जब चर्चा शुरू हुई थी उसके पहले एपिसोड में मैं था तो उस शुरुआती जो एक दो साल है उसमें कंप्लेन ये आता था कि बहुत क्लिष्ट हिंदी बोली जा रही है।
जी। अच्छा।
तो
आपके द्वारा या पूरे पैनल द्वारा?
हाँ
हाँ
सबके
पैनल द्वारा।
हाँ।
द्वारा मेरे ख्याल से।
तो तो मैंने कई अंग्रेजी शब्दों का अब उपयोग शुरू कर दिया है चर्चा में।
हम्म।
मैं भी बचता था पहले अंग्रेजी शब्दों से, लेकिन अब दूसरे तरह का कंप्लेन है कि अंग्रेजी शब्द बोला जा रहा है।
जी। शिकायतें कभी खत्म नहीं होती, आप जैसे हैं वैसे ही रहे।
मैं मैं तो पॉडकास्ट में बोलचाल की भाषा बोलता हूँ जैसे हम आपस में बात करते हैं लेकिन एक बात अभी अब हाँ पानी की बात कर रहा था ना मतलब आपको हम सबको पता ही है कुछ दर्शकों के पानी जो है वो सबसे ज़्यादा एक्सट्रैक्टेड रिसोर्स है धरती में इससे ज़्यादा किसी का तो, उसके बाद कौन है नंबर टू?
जी। पानी के खत्म होने की, अंडर वाटर। यस जी।
नंबर टू सबसे ज़्यादा एक्सट्रैक्टेड रिसोर्स है ये रेत जो है बालू
अच्छा, sand,
Sand of course,
sand
sand, बालू।
yes.
right but sand is important क्योंकि सैंड में बहुत वाटर होता है और बहुत सारी एक्वेटिक लाइफ और जो है उसमें है जलीय जीवन उसमें है तो दोनों नहीं वन और टू दोनों मिला के उसमें पानी है और वो ख़त्म हो रहा है।
हाँ, अच्छा, हाँ, फौना।
तो ये सिर्फ़ ये दिखाता है कि हम कितना अनसस्टेनेबल एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं रिसोर्सेज का।
जी जी, पर देखिए पानी वाली दिक्कत सब जगह है, पर ये बात सही है कि इस पर भी कुछ रिपोर्टिंग होनी चाहिए कि, क्योंकि मुझे याद है मैंने तब मैं न्यूज़लॉन्ड्री का बस सब्सक्राइबर हुआ करता था, पर मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी थी कि नहीं नहीं मैं अभी भी हूँ भैया, पर अब मैं काम कर रहा हूँ यहाँ पे, पहले मैं सिर्फ सब्सक्राइबर था।
आप नहीं है मैं तो अब भी हूँ।
बट मेरा पॉइंट ये है कि उत्तर प्रदेश में जल स्तर इतना नीचे चला गया था कि वो कह रहे थे अगले बीस साल में ये बिल्कुल बंजर हो जाएगी सारी ज़मीन, वो जो गंगा का तटीय इलाका जो फसलों के लिए मशहूर है। धन्यवाद शुम। हम अंतिम विषय की बात करते हैं, राज्यसभा चुनाव और विपक्षी दलों के कलाबाजियां और भाजपा क्या कर रही है।
हम्म।
तो देखिए राजनीति चल रही है, इसमें नोट्स को क्या ही देखना।
क्रॉस वोटिंग उत्तर प्रदेश में हुई तो सपा के ही हुई और उन्होंने भी अपने विधायकों को कहा है, लेकिन ये आश्चर्य की बात है कि सपा ने अभी अपने विधायक बर्खास्त नहीं किए। कांग्रेस का सबसे बड़ा रहा, जो हमारी बात शुरू में हुई थी कि वहाँ पे छह विधायक क्रॉस वोटिंग कर गए। वो पूर्व मुख्यमंत्री के बेटे, वो तो पार्टी छोड़कर जाने वाले थे। उनकी माताजी कह रही थी कि ये तो होना ही था, असंतोष असंतोष है।
उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी दिया।
और ये कंप्लेन जो कांग्रेस कर रही है कि भाजपा ने ऐसा हिमाचल में किया या उत्तर प्रदेश में किया, वो क्रॉस वोटिंग कर्नाटक में कांग्रेस के पक्ष में भी हुई।
हाँ।
हम्म
और ऐसा तो है नहीं है पहली बार हुआ, ये होती रही है। तो सबकी मैं टिप्पणी चाहूँगा कि ये राजनीतिक कलाबाजी या परिप्रेक्ष्य या संदर्भ में बदल जाती हैं।
मैं इसमें एक बात आप कहूँ आपको कि कांग्रेस इतनी जिस इस निकम्मी पार्टी इसमें साबित हुई है <laughs> राइट? और ये इसलिए कह रहा हूँ कि जब आपके पास 40 विधायक और तीन विधायक जो आपकी सरकार को सम, समर्थन दे रहे हैं और दूसरी का पच्चीस हैं।
समर्थन दे रहे हैं हाँ।
जिस दिन उन्होंने अपने कैंडिडेट को खड़ा किया उस दिन इनको ये समझ में नहीं आया कि दूसरे कैंडिडेट क्यों खड़ा कर रहे हैं जबकि इतना बड़ा अट्ठारह लोगों का गैप है यहाँ पर अट्ठारह वोट का। उसी समय क्लियर हो जाना चाहिए था कि कुछ ऐसा होने जा रहा है। कौन पार्टी है बताइए जहाँ पर जैसे आपने खुद कहा कि पचपन कैंडिडेट पर कोई वोटिंग ही नहीं हुई उनके लिए इक्यावन तो निर्विरोध चुने गए।
हाँ इक्यावन।
तो जब आपके पास चालीस से ज़्यादा का समर्थन है और दूसरी विपक्षी पार्टी का पच्चीस है और विपक्षी पार्टी ने कैंडिडेट दिया है तो इसका मतलब नहीं उसको कुछ कुछ तो क्या उनका मतलब क्रॉस वोटिंग करानी है
तो कुछ तो सोच के दिया होगा।
हाँ मतलब
उनकी बात हो गई है।
हाँ।
वो वो जुगाड़ में लगे हुए हैं।
तो तब तक आप बैठे हुए और जो है अभिषेक मनु सिंघवी जी उस अपनी जो बिल्कुल हम क्लिष्ट हिंदी की बात कर रहे हैं उसमें वो बधाई दे दे रहे हैं विपक्षी जो उम्मीदवार हैं उनको। तो हाँ इससे और उसके बाद जो ये लगता है पॉलिटिकली इट इज़ सो मतलब पैथेटिक आपने उसके बाद उनको निकाल दिया।
हर्षवर्धन महाजन आई थिंक
मतलब इसके बाद अभी पॉलिटिक्स क्या कहती है? Politics is art of possible bring the people to your side नुकसान तो हो गया उसके तुम्हारा।
हम्म।
अब निकाल के क्या कर रहे हो? अब तो आगे वाले दिनों को भी ये कठिन। तो मतलब ये है और इसीलिए है कि आप मतलब यू कैन इसमें कोई गलत बात नहीं है पर आप ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड में भाषण दे सकते हैं लेकिन पॉलिटिक्स ट्वेंटी फोर सेवन गेम है और वो सिर्फ़ ये पदयात्रा नहीं है।
Cambridge.
इसमें कोई नेगेटिव उनके प्रति वो नहीं है जो कर रहे हैं वो हर किसी को अपना अधिकार है। लेकिन politics is art of possible वहाँ अपनी तरफ़ जो बंदूकें हैं उनको भी मोड़ के दूसरी की तरफ़ करना होता है। <laughs> और ये एक इसीलिए आज जो मैं पहले भी कह चुका हूँ बात जो कर्नाटक के मुख्यमंत्री की ये सबसे बड़ी पॉलिटिकल अचीवमेंट है कि वो अपनी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा कांग्रेस विरोधी राजनीति करने के बाद और कांग्रेस की सरकार के मुख्यमंत्री हैं सिद्धरमैया <laughs> और तेलंगाना में वो एबीवीपी से होने के बाद भी ये पॉलिटिक्स है।
अब कांग्रेस में आ गए हैं।
No you you get you gain power you just can't हर समय आप सिर्फ़ बात करके और
डिस्ट्रीब्यूटेड
हवाई के लिए।
बदलाव की बात नहीं करते बदलाव वो लाता है जिसके पास ताकत होती है जिसके पास पॉलिसी पे कंट्रोल होता है।
एक चीज़ इससे बाकी दोनों लोग बोले, मैं, मुझसे अभी एक गलती हो गई थी। इकतालीस सीटों पर चुनाव नहीं हुए, टोटल सीटें छप्पन थी, पंद्रह पर चुनाव हुए, इकतालीस पर नहीं हुए।
मतलब जो भी नंबर है।
ये एक्चुअली हृदय का बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर चुनाव वो खड़ा कर रही थी तो उनको समझ जाना चाहिए था कि भाई क्रॉस वोटिंग होने वाली। क्योंकि एनीवे इलेक्शन से पहले कांग्रेस डिवाइडेड था, वो अलग बात है, साथ आके उन्होंने इलेक्शन लड़ा, लेकिन डिवाइडेड था हिमाचल में।
और और ये इनको पता है भैया आपने जब मुख्यमंत्री बनाया उनको तो इसलिए बनाया ना कि जो वीरभद्र सिंह का जो वहाँ दबदबा था उसको आप खत्म करना चाहते थे क्योंकि 2022 के चुनाव के बारे में कहा जाता था उनकी सहानुभूति पे वीरभद्र सिंह के लिए वोट था, वो जीते, उसके बाद उनके परिवार को नहीं बनाया, तो इनको समझना चाहिए ना पॉलिटिक्स में नहीं होते आज एक कदम लेके छोड़ देते हैं। इट्स गेम ऑफ चेस, अगला गेम वो विरोधी खेलेगा तो उसका मूव क्या होगा ये भी देखना है ना आपको। तो कांग्रेस के अंदर से एक मूव आना था।
जी। जी।
अब मैं लगातार पॉलिटिक्स नहीं करता, मैं भी इतना जान रहा हूँ उनको तो लगातार पॉलिटिक्स करनी है।
नहीं देखिए, अब अब हर इंच पे जो है भाजपा बहुत ही ड्रिवन पार्टी है और हर इंच पे, और ख़ासकर राज्यसभा जो एक परमानेंट हाउस है उसमें वो अपने संख्या बल को एक एक सीट भी बढ़ाना चाह रही है कि अभी शायद राज्यसभा में प्रेजेंट स्ट्रेंथ 240 है और और इन इन ये लोग 117 पे पहुंच गए हैं, चार की कमी है, 121 पे इनकी मेजोरिटी हो जाएगी।
जी। अब तीन की कमी है। हम्म।
तो अब राज्यसभा में भी मेजोरिटी हो जाएगी तो बहुत सारे बिल जो अटक जाते हैं उसमें भी भाजपा को आसान हो जाएगा वो।
हम्म। अब सिर्फ मनी बैंक से पास नहीं करने पड़ेंगे।
तो तो वो इसलिए एक एक राज्यसभा सीट पे इनकी नज़र है। तो वो तो रुथलेसनेस है एक, एक वो। और एक और राज्यसभा में क्या है कि राज्यसभा चुनावों में कि जो असेंबली में क्रॉस वोटिंग होती है उसका असेंबली पे असर नहीं होता है रूल्स में, तो उसको मतलब लैक ऑफ मेजोरिटी नहीं माना जाता है, सेक्रेट बैलेट से होता है।
हम्म।
और क्रॉस वोटिंग आप कर दिए दूसरी पार्टियां भी तो तो उसको असेंबली के स्ट्रेंथ पे, जैसे कि कुछ बिल हैं जो नहीं पास हुए तो उसका एक सीधा सीधी मतलब हो जाता है कि मौजूदा सरकार ने बहुमत खो दिया है, लेकिन इसमें क्रॉस वोटिंग राज्यसभा चुनावों में ऐसा नहीं होता है, उसको नहीं माना जाता है कि खो दिया है।
जी।
तो ये इस टेक्निकलिटी का भी फ़ायदा जो है विधायकों ने मान, एक विधायकों ने एक शुरू में जो इनमें जो विक्रमादित्य सिंह जिसकी बता रहे थे, प्रतिभा सिंह जो उनकी
जी बिल्कुल।
जी।
माता हैं, तो इन लोगों का शुरू में जो असंतुष्ट कांग्रेस कांग्रेस के विधायक थे उनका यह तर्क था कि ये जो है बाहर से आए हैं,
हम्म।
यहाँ यहीं के कोई कैंडिडेट क्यों नहीं है। तो डोमिसाइल इशू, अभिषेक मनु सिंघवी बाहर से आए हैं।
हम्म हम्म।
ये एक बार आप लोग तो ये नहीं, आप लोग थोड़े कम उम्र के हैं कि ये एक बड़ा मुद्दा था इस सदी के शुरू में कि डोमिसाइल इशू।
जी।
कुलदीप नायर तो सुप्रीम कोर्ट भी गए थे कि, कि सुप्रीम कोर्ट गए थे और एक बहुत फेमस केस है Kuldip Nayar versus Union of India 2006 का,
हाँ। जी बिल्कुल।
हम्म।
और उसमें सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था कि नहीं डोमिसाइल कोई इशू नहीं हो सकता है। उन्होंने फेडरलिज्म वगैरह का भी कि जिनका डोमिसाइल जिस राज्य में हो वो राज्यसभा का कैंडिडेचर उसी में हो, क्योंकि 2003 में
हाँ।
हम्म।
एक संशोधन किया गया था रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में और उसके अनुसार डोमिसाइल क्लॉज हटा दिया गया था कि कोई भी राज्यसभा का हाँ
जी। कहीं से भी चुन के आ सकते
कहीं से भी खड़ा हो सकता है।
उम्मीदवार बन सकता है। तो वो तो वो वो चीज़ें सेटल्ड हो गई हैं, वो चीज़ें सेटल्ड हैं। वो ग, वो गरे में मुर्दे उखाड़ना कि अब डोमिसाइल इशू, अभिषेक मनु सिंघवी यहाँ से आए हैं, बाहरी कैंडिडेट हैं, ये अब अब ये नैरेटिव ही ख़त्म हो गया है।
हाँ हाँ।
मेरे ख्याल से पिछले दो दशकों में तो ये उठा ही नहीं है मुद्दा।
बिल्कुल भी नहीं हाँ। ये तो वही कहेगा जिसको कुछ ना अपना चाहिए है।
मनमोहन मनमोहन सिंह इतने दिन प्रधानमंत्री बने रहे, असम से असम से बने।
दो बार बने आसाम से बने और ये बात कही जाती रही जो आनंद कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री को तो कम से कम कहना चाहिए था कि मैं दिल्ली से मुझे लाया जाए लेकिन कोई मुद्दा ही नहीं है।
हाँ हाँ।
प्रधानमंत्री वाराणसी से हैं वो लोकसभा से हैं पर
नहीं नहीं वो तो वाला आप दो चीज़ें मिक्स हैं। हाँ वो चुन के आ रहे हैं चुन के आप कहीं से जॉर्ज फर्नांडिस जो है कर्नाटक के होने के बावजूद मुजफ्फरपुर से लड़ते रहे वो एक अलग इशू है।
हाँ बिहार।
लेकिन जो बात आनंद कह रहे हैं वो ये कि आप जो है ये मुद्दा चला था मुझे अच्छे से ज़्यादा मैं स्टोरी की थी कि आदमी रहने वाला यहाँ का है झारखंड से आ रहा है तो उस मुद्दे को सेटल हो गया। ये वो आदमी कहेगा जिसको अपना शेयर नहीं मिला वो राग दरबारी में ना मछली और रोटी की लड़ाई है कि <laughs> आपको मिला नहीं इसलिए।
देखिए मैं ज़रूर ये कहूँगा कि कांग्रेस के अंदर अनुशासन की कमी हर स्तर पर दिखती है और दूरदर्शिता की भी। ये दूरदर्शिता की जैसे आप लोगों ने मनीषा और आपने ज़िक्र किया है।
नहीं और दोनों कैंडिडेट कौन है? सॉरी मैं जो, जो नहीं जो चुन के आए हैं हिमाचल में ये हर्ष महाजन कौन है?
हाँ नहीं नहीं वो जी जी।
या जो यहाँ पर यूपी से क्रॉस वोटिंग करके लाए हैं?
मुझे उनकी एक रिश्तेदारी पता है।
हाँ नहीं नहीं तो मैं ये बता रहा हूँ कि ये बीजेपी जो है उम्मीदवार वो कहते हैं उम्मीदवार भी आप लाओ अब उसी पार्टी का। बात कर तो ऐसे होता है ना जब माना कोई सीट खाली करता है कई बार ऐसा होता है ना जैसे कि चुनाव हो जाता है मुख्यमंत्री जो है वो चुनावा नहीं है तय कर लिया
हम्म। हम्म।
हम्म।
अब उसको लाना है तो ऐसा थोड़ी होता है जनरली कि अपनी पार्टी के सीट खाली कराई जाती है सामने से खाली करवाई जाती है। तो पॉलिटिक्स में इट इज़ ऑलवेज गेम कि जहाँ आप सामने वाली पार्टी को तोड़ते हो।
देखिए आप तो बहुत गूढ़ राजनीतिक जुगाड़ में पहुँच गए। मैं तो ये बात कर रहा हूँ कांग्रेस तो अपने हित की दूरदर्शिता भी नहीं दिखाती। उन्होंने सीटों का बंटवारा अब किया है चुनाव से दो महीने भी नहीं बचे हैं अब।
इंडिया अलायंस का।
इंडिया अलायंस का इंडिया अलायंस का जबकि ये काम खास तौर से गठबंधन के लिए जब आपका मुकाबला कहीं सशक्त प्रतिद्वंदी से है पहले हो जाना चाहिए था जिससे आप ज़्यादा समय बिता सके फ़ील्ड में। अब लोग कहते हैं कि मैं राहुल गांधी की बड़ी बुराई करता हूँ पर अब मुझे एक बात बताइए आप कह रहे हैं कि नहीं मैं प्रधानमंत्री का कैंडिडेट नहीं हूँ मैं लीडर नहीं हूँ लेकिन पार्टी की सारी रिसोर्सेज आपकी यात्रा पर जा रही हैं और आप यात्रा बीच में रोक भी दे रहे हैं बार बार अब वो कैम्ब्रिज चले गए।
हाँ ये मुझे समझ नहीं आया कि बीच में रोक के कैम्ब्रिज क्यों चले गए।
बीच में वो माता जी का अपनी नॉमिनेशन भरवाने चले गए। अब ये परिवारवाद सब जगह है लेकिन कांग्रेस में इतना अनुशासन नहीं है कि वो उसे रोक सके। आप देखिए लोकसभा का टिकट वहाँ आम आदमी पार्टी को दिया तो अहमद पटेल के पुत्र और पुत्री नाराज़ हो गए हैं कि हमारी लेगेसी है। भैया तुमने खरीद ली थी क्या ये सीट? मेरे दिमाग में तो पहली चीज़ ये आती है।
नहीं, अनुशासन के साथ नहीं, एक इंटाइटलमेंट की बात है और उनको ऐसा लगता है कि हर कोई जो है
एंटाइटलमेंट को अनुशासन ही तो रोकता है।
हाँ नहीं नहीं, वो भी एक है मतलब ये कि माना कि हमें बनना है, जैसे अभी विक्रमादित्य भी जो कर रहे हैं वो ये है कि मुझे ही बनना है, ठीक है, और वो लेकिन ये पार्टी को जो चला रहा है या जो कह रहा है कि भले ही मैं प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहता, चलना चाहता, तो मैं सिर्फ अभी बिल्कुल प्योरली खालिस सियासी बात कर रहा हूँ, ये उसका काम है ना कि मतलब पॉलिटिक्स बहुत ही एक बड़े ने, एक बड़े नेता ने कहा था मुझसे, और क्योंकि ये बात इनफॉर्मली कही थी, उन्होंने कहा कि पॉलिटिशियन उस गंदे जानवर की तरह है जो दिन रात कीचड़ से खेलता है, राइट, और उसमें उसको मजा आता है, है दैट्स हाउ यू पॉलिटिक्स.
मैं वही कह रहा हूँ, नेतृत्व में दम नहीं है ना। <laughs> बिल्कुल।
ये काम नहीं है कि मतलब
Like you have to be a hog basically.
वो आई थिंक एक प्रशांत किशोर ने कहा था दोनों पार्टी के बारे में कि कांग्रेस का डिफ़ॉल्ट मोड हमेशा अभी भी पावर वाला है कि हम पावर में हैं और बीजेपी का अभी की ऑपोजिशन वाला ही है, उनको ये समझ नहीं आ रहा है कि वो पावर में है।
पावर, ये जैसे ममता बनर्जी का, हाँ मतलब ममता बनर्जी जब थी, ममता बनर्जी पावर में भी बिहेव, उनको मैं इसलिए अभी कह रहा हूँ एक और एक्स्ट्रा एग्जांपल देने के लिए, वो पावर में भी अपोजिशन लीडर की तरह बिहेव करती हैं।
जैसे बीजेपी भी पावर में ऑपोजिशन लीडर के बिहेव करता है, कांग्रेस ऑपोजिशन में होकर पावर
हाँ, पावर में अपोजिशन की तरह, कांग्रेस अपोजिशन में भी पावर की तरह बिहेव करती है, जैसे कि पावर सीटेड।
अब देखिए इसका सबसे अच्छा एग्जांपल मेरे दिमाग में आप लोग कह रहे थे अभी आया, सीटों के बंटवारे को लेकर कांग्रेस अभी भी इतनी अड़ियल है और भाजपा तुरंत बंटवारा करके फाइनल कर चुकी है।
मैं एक बात आपको बताऊं, ये गलत हो सकते हैं, लेकिन ये, ये, ये एक पॉलिटिकल गैस है। अब आप यूपी में भी देखिएगा, जो पांडे जी जिन्होंने क्रॉस वोटिंग की, मनोज पांडे शायद उनका नाम है, वो रायबरेली के हैं या कोई दूसरे नेता रायबरेली के हैं, मुझे बताइए, वो रायबरेली से बीजेपी के कैंडिडेट हो सकते हैं
हम्म। किस चीज में? लोकसभा में?
बिल्कुल। क्यों? क्योंकि वो विधायक है उधर से।
अच्छा। अच्छा।
अब रायबरेली और अमेठी दोनों जगह हैं, समाजवादी पार्टी जो है न केवल अपने उम्मीदवार नहीं उतारती बल्कि उनके वो सपोर्ट भी करती है समाजवादी पार्टी कांग्रेस को।
<laughs>
रायबरेली अमेठी, अमेठी तो गई, रायबरेली की बात है, तो ये बहुत संभव है कि वहां के विधायक को बीजेपी सपोर्ट करे और कहे कि आप एमपी के लिए लड़ो। वो मैं गलत हो सकता हूं, लेकिन this is how politic politician should see कि अरे ये दिस थ्रेट इज कमिंग, ये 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 खतरा आ रहा है।
इसमें एक चीज और है जो एंटी डिफेक्शन लॉ जो है, देखिए मैं जितना व्यक्तिगत मेरा जो उसमें मत है कि वो नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग क्या सोचते हैं एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में, क्योंकि अगर ऐसे में एंटी डिफेक्शन लॉ ना हो जहां एक पार्टी बहुत ज़्यादा ताकतवर है धन बल में भी और राजनीतिक बल में भी, और उसका जो नेतृत्व है वो भी कमांड रखता है अपने कार्डर पे, तो फिर तो अगर एंटी डिफेक्शन लॉ नहीं होगा तो ये काम और ज़्यादा नहीं होंगे। लाइक ये ट्रिकी सिचुएशन है या नहीं? मनीषा आप पहले बोलिए।
नहीं, मुझे लगता है anti defection law I don't have a view on it कि होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लेकिन जिस यूज़ से आया है उसका यूज़ तो अभी भी ज़रूरी है, इसीलिए।
नहीं वो चीज़ ठीक है, मैं एंटी इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि असल में एमपी पार्टी को नहीं अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करता है ना।
हम्म हम्म
तो जी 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 जी।
नहीं इसमें एक एक बात सिर्फ विप जो है ना, एक मैं बात बोलना भूल गया कि एंटी डिफेक्ट विप नहीं चलता राज्यसभा चुनाव में, पा, पार्टी पार्टी विप न मान्य नहीं होता, इसीलिए असेंबली पे असर नहीं होता।
अच्छा, व्हिप नहीं मान्य होता।
ये एक तकनीकी पॉइंट है।
अच्छा।
विप कोई भी पार्टी लीडर विप इशू नहीं कर सकता कि राज्यसभा चुनाव में कि आप इसी को
राज्यसभा के इलेक्शंस में।
अच्छा।
वोट करें। इस, इस,
तो इसीलिए ये सब काम हो रहा है। खैर।
नहीं इसीलिए काम नहीं हो रहे हैं काम इसलिए हो रहे हैं कि हाँ हाँ हाँ।
उसको थोड़ा अलग इसलिए नहीं हो रहा है, उसको थोड़ा अलग कैटेगरी रखा गया है उसको।
नहीं नहीं मेरा मतलब ये है कि क्योंकि बाकी चीज़ों पे तो व्हिप बड़ी सख्ती से लागू होती है ना इसमें नहीं होती।
इसमें नहीं होता है, इसमें नहीं, एक तकनीकी पॉइंट है।
और इसीलिए ये कहीं ज़्यादा कन्वीनियंट है क्रॉस वोट करना।
हम्म।
पर एंटी डिफेक्शन पे आप दोनों को कुछ कहना है तो?
नहीं मैं कह रहा हूँ ये स्कूलिंग की तरह जो हम बात कर रहे हैं ये कानून इसलिए लाए जाते हैं कि नैतिकता बनी रहे राइट? लेकिन ये पॉलिटिक्स में फिर कह रहा हूँ ना पॉलिटिक्स ऐसा गेम है नहीं जिसमें आप वो दूसरा तरीका ढूंढेंगे। देखो जब इस समय ये बार बार हम क्योंकि इस सरकार का ज़िक्र करते हैं इससे पहली वाली सरकार में भी जब कानून पास किए गए तो कई कानून फाइनेंस बिल के ज़रिए लाए गए वो भी पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स है।
वह उनमें भी होता रहा है।
जो आदमी ये कहता है मैं पॉलिटिशियन नहीं हूँ वो भी एक पॉलिटिक्स है। तो without politics there is nothing. तो मैं ये बता रहा हूँ आपको कि संभव करना चीज़ों को ये राजनीति है। राजनीति ये नहीं है कहना कि सामने वाला मुझे बहुत परेशान कर रहा है और वो बहुत ताकतवर है उसको कोई मतलब नहीं है ना उसका।
<laughs> लेकिन वो उपदेश तो अलग है राजनीति में तो आपको उतरना ही पड़ेगा दो दो हाथ। तो खैर आज की चर्चा को यहीं पर रोकते हैं। रिकमेंडेशन मैं सबसे ले लेता हूँ। सबसे पहले हृदयेश आप ही दीजिए अपने रिकमेंडेशन।
एक किताब है स्वाति नारायण की अभी आई है और मैं काफ़ी कुछ पढ़ चुका हूँ उसे वो अनइक्वल।
वो बांग्लादेश वाला, बांग्लादेश
हाँ तो वो मैं रिकमेंड कर रहा हूँ इनइक्वालिटी और भारत के राज्यों दक्षिण एशिया के पूरे उसमें भारत के पड़ोसी देशों के को साथ में रखते हुए।
हम्म
So it's very it's a book ज़्यादातर डेटा ड्रिवन राइटिंग है तो वो आप पढ़ सकते हैं और बाकी आपकी।
आनंद आपकी रिकमेंडेशन?
देखिए एक तो जो मैंने चर्चा के दौरान जो एक्सप्रेस की जो रिपोर्ट बताई थी लीक पे, वो वो एक, क्योंकि वो प्रासंगिक है आज के चर्चा के संदर्भ में, तो वो वो एक।
हम्म।
दूसरी ए, कल टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट छापी थी कि जिसमें प्रिंट मीडिया को एडवर्टीजमेंट्स में इस 2024 में सात प्रतिशत वृद्धि होगी। और बेनेट एंड कॉलमन जो कि जिस जिस जिसका एक सिग्निफिकेंट प्रेजेंस इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया में भी है, वो हमेशा प्रिंट एड को प्रमोट करता है क्योंकि वो मेजर बेनिफिशियरी है उसका। आ, और तो मैं इस पर मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर कर करूँगा, लेकिन एक बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी आपको बताता हूँ कि उन्नीस सौ तिहत्तर में ये लोग समझते हैं कि बेनेट एंड कॉलमन जो है 1990 से बहुत एडवर्टीजमेंट ड्रिवन हुआ, टाइम्स ऑफ इंडिया वगैरह, और बहुत कमर्शियलाइज कर दिया वगैरह।
हम्म।
लेकिन 1973 में इनकी लड़ाई एडवर्टीजमेंट को लेकर दूसरी थी और उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी माना। इन्होंने कहा था कि जो एडवर्टाइज़ करना जो है टू एडवर्टाइज करना ये सर्कुलेट करने का राइट है और सर्कुलेट करने का राइट है वो right to freedom of speech and expression है नाइनटीन ए के नाइनटीन वन ए के तहत। इसलिए जो उस समय क्या हुआ था कि न्यूज़ प्रिंट उस समय जो सरकार थी उन्होंने उन्होंने न्यूज़ प्रिंट की सप्लाई कम कर दी थी और कहा था कि एडवर्टीज़मेंट के लिए आप न्यूज़ प्रिंट यूज़ नहीं कर सकते। तो इन्होंने कहा था कि इससे हमारा सर्कुलेशन अफेक्टेड होगा, जिससे right to freedom of press जो कि इन्फर्ड राइट है, डायरेक्ट राइट नहीं है, नाइनटीन ए के ये होगा।
हम्म हम्म।
तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि राइट टू एडवर्टाइज जो है ये राइट टू सर्कुलेट है जो डायरेक्टली रिलेटेड है right to freedom of speech से, और सुप्रीम कोर्ट ने बेनेट एंड कॉलमन को सही ठहराया था और राइट टू एडवर्टाइज को फिर और सकाल पेपर्स केस में भी उन्नीस सौ बासठ में और बाद में हिंदुस्तान टाइम्स केस में पचासी या छियासी में, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने लगातार फैसले दिए कि कैसे राइट टू एडवर्टाइज जो है वो राइट टू सर्कुलेट है और राइट टू सर्कुलेट जो है वो right to freedom of speech है।
अच्छा।
तो इन्होंने एक स, इस लॉजिक से इसको, तो बेनेट बेनेट एंड कॉलमन जो है इसको कॉन्स्टिट्यूशनल लेवल पे फाइट किया है राइट टू एडवर्टाइज को, ये एक <laughs> इंटरेस्टिंग पार्ट है और उन्नीस सौ तिहत्तर से किया था। तो लोग जो समझते हैं कि नाइन्टीज़ में समीर जैन आए और कमर्शियलाइज कर दिए, ये एक बहुत बाद की बात है, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट तक ले गया और सुप्रीम कोर्ट ने इनके फेवर में ये सब जजमेंट दिया।
ये पुस्तक
इसको इसको मैं सिंप्लीफाई करके एक आर्टिकल लिखूंगा तो ये और इसमें हिंदुस्तान टाइम्स केस, एक इंडियन एक्सप्रेस का भी केस है इसमें, और दवा खाना वाला
अच्छा।
नहीं तो आप इस पे ये बुक है जो आप रिकमेंड कर रहे हैं? There is a book?
Book भी पढ़ सकते हैं।
नहीं नहीं अभी आपने रिकमेंड किया वो बुक है आर्टिकल है कोई? जो जो आपने
नहीं नहीं, मैंने कहा कि कल टाइम्स ऑफ इंडिया में एक रिपोर्ट छपी जिसमें उन्होंने बताया बहुत ही खुश होकर कि इस साल एड जो है, एड रेवेन्यू जो है प्रिंट को सात परसेंट बढ़ेगा।
अच्छा। हाँ। हम्म।
जैसे कि वो पूरे प्रिंट फैटर्निटी के वो मतलब कहें कि उन्होंने ही पितामह हैं और सबके लिए वही खुश हो गए
पितामह है।
हम्म।
क्योंकि वो इसके मेजर रेसिपिएंट हैं।
तो वो आर्टिकल आपने रिकमेंड किया, और कोई रिकमेंडेशन?
नहीं, मैंने वो, वो केसेस रिकमेंड किए कि वो केसेस पढ़िए कि कैसे कैसे सुप्रीम कोर्ट ने अपने वर्डिक्ट में कहा है कि राइट टू एडवर्टाइज जो है वो किसी से लिया नहीं जा सकता है।
अच्छा, वो केसेस पढ़ सकते हैं।
हाँ क्योंकि वो राइट टू वो नाइनटीन वन ए के तहत circular स्पीच बनता है राइट ठीक।
हाँ, तो right to freedom of speech है। हम्म।
मनीषा, आपका रिकमेंडेशन?
सो, एक तो जो मैंने स्क्रॉल का आर्टिकल रिकमेंड करा था पेपर लीक पे, the journalist who fought back in Uttar Pradesh exposing misgovernance is risky for reporters in the state.
ये पिछले साल की रिपोर्ट।
ये 2022 की है, बलिया से पेपर लीक पे एक रिपोर्टर है जिन्होंने एक्सपोज करा था, उस पे है।
हाँ।
तो I think this is a very good long read journalism पे भी, और ये पूरा पेपर लीक का जो बिजनेस है और कैसे चलता है और इसकी जो डिमांड है मार्केट में, मतलब एक तरफ से तो सप्लाई तो है ही, लेकिन जो डिमांड है लोगों में वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है to read. So that's my recommendation.
अब आपकी तीन रिकमेंडेशन।
अच्छा बस एक ही। <laughs> तो पहला तो मैं वो बसंत की तीन ही आए इत्तेफाक से। बसंत की जो रिपोर्ट थी कोरोनिल पर, वो मैं फिर से रिकमेंड करना चाहूँगा। थोड़ी पुरानी हो गई है तो इसलिए वो ठीक रहेगा, लोग पढ़ें कि जहाँ से बात शुरू हुई थी तो उसके पीछे के कारण क्या थे। दूसरा, हमने एक एलटीए का नया प्रकरण कल रिलीज़ किया है बृहस्पतिवार को, हम शुक्रवार को रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। इसराइल और पैलेस्टाइन पे जो ये झगड़ा सदियों से चला आ रहा है, कुछ लोग कहते हैं, बट सौ साल से तो चल ही रहा है। तो दूसरा वो, और तीसरा एक मैंने रिपोर्ट पढ़ी थी शायद साइंस में या अर्बनिस्ट में, मैं लिंक भेज दूंगा, बट जर्मनी पर्यावरण में जो जो पानी की कमी हो रही है और जो हवा की दिक्कत है, उसके लिए एक नया वहाँ पे उन्होंने कई जगह प्रयोग शुरू किए हैं स्पंज सिटीज़ के,
हवा की कमी हो गई है।
यानी हवा प्रदूषण और पानी की कमी, प्रदूषण से जो ये चीज़ें हो रही हैं। <clears throat> स्पंज सिटीज़ का वो उन्होंने वहाँ पे प्रयोग शुरू किया है कि इस रेन वाटर को लेके उसको मेन सिटी का ही पार्ट कैसे बनाया जाए, जिससे कि आप ग्रीनरी को लोकलाइज भी कर सकें बिल्डिंग्स तक में। तो वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि पानी को कैसे, पीने के पानी को कितना बचाया जा सके। तो ये तीन मेरे रिकमेंडेशन है।
आखिरी बात क्या आर्टिकल है डॉक्यूमेंट?
आर्टिकल है, आर्टिकल है, साइंस एक्सप्लोरर में है या अर्बन सिटी में, मुझे याद नहीं, मैं लिंक दे दूंगा, आपको मिल जाएगा शो के नोट्स में।
हाँ।
तो ये तीन है। वो मुझे एक्सपेरिमेंट काफ़ी अच्छा लगा कि पानी वैसे ही बहुत कम है। तो खैर, इस हफ्ते की चर्चा को यहीं विराम देते हैं। आनंद, हृदयेश और मनीषा, आप तीनों का धन्यवाद।
Thank you.
Bye bye.
बहुत बहुत शुक्रिया।
पत्रकारिता का नासूर बन चुके विज्ञापन के मॉडल को खारिज करके खबरों की इस दुनिया को बदलिए ताकि पत्रकारिता आपके लिए जवाबदेह बने। Newslaundry dot com slash subscription पर क्लिक कीजिए और अपने मन मुताबिक पेमेंट का विकल्प चुनिए, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर्स का नारा है, मेरे खर्च पर आजाद हैं खबरें।